आज का जो हमारा टॉपिक है बच्चों, उसका नाम है photoelectric effect. क्या नाम? Photoelectric effect. एक तो बच्चों को ये लगता है ये थ्योरेटिकल है, ये बात दिमाग से निकाल दीजिए भाई साहब। इलेवन ट्वेल्थ की एनसीईआरटी उठा लीजिए, ज़्यादा नहीं, वो सारी की सारी एक्सरसाइज इसमें से तुम्हें सबसे ज़्यादा न्यूमेरिकल इसी चैप्टर में से मिलने वाले हैं, थ्योरेटिकल नहीं है। दूसरी बात, ठीक है, अगर एक बार ये समझ में आ गई इसकी कहानी, जो पहले कहानी का सिलसिला जो हमारे पिछले दो चैप्टर्स में चला हुआ है लाइट के बारे में, जैसे कि मैंने पहले रिफ्लेक्शन के बारे में और रिफ्रैक्शन के बारे में आपको पार्टिकल नेचर के तरीके से बताया था और आपको कार्पस्कुलर थ्योरी के बारे में बताया था। उसके बाद जब हम wave optics पढ़ रहे थे तो wave optics में से आपको ये पता चल गया था पांचों फिनोमेना से, reflection, refraction, interference, diffraction and polarisation, इन सब में ये पता चला कि लाइट का जो है वेव नेचर है। फिर अब आज की तारीख में जो लास्ट बात आ गई, क्योंकि भाई साहब घमासान चढ़ा हुआ है, बड़े बड़े वैज्ञानिक लड़ रहे हैं इस समय, तो ठीक है, क्या कहना है, एक कहना है जी पार्टिकल, एक कहना है जी वेव है, तो इस प्रकार की कहानी चल रही है यहाँ। अब जो लास्ट बात आई जिसे photoelectric effect कहा जा रहा है, वो पार्टिकल नेचर से ही एक्सप्लेन हो सकता है, वेव नेचर से एक्सप्लेन नहीं हो सकता। एंड में हम इसका डिस्कशन करेंगे कि क्यों वेव थ्योरी से ये एक्सप्लेन नहीं हो सकता है, क्यों इसमें वेव थ्योरी फेल हो जाती है। मतलब कुल मिलाकर के अगर लाइट वेव होती तो क्यों photoelectric effect दिखाई नहीं देता। वो तभी हो पा रहा है जब लाइट का पार्टिकल नेचर मान लिया जाए। इसे मानने के बाद ही ये हम पढ़ने वाले हैं। पहली बात कि जब वैज्ञानिक ने ये प्रूव कर दिया था, ठीक है, लेनार्ड और हॉलबर्ग नाम के दो वैज्ञानिक हैं, उन्होंने ऑब्जर्वेशंस प्रैक्टिकली करके दिखाए और प्रैक्टिकली ये साबित किया कि लाइट का पार्टिकल नेचर है। किसके द्वारा? उन्होंने जो ऑब्जर्वेशन करे हैं उसी ऑब्जर्वेशन को photoelectric effect कहा जाता है। हम इसके बारे में भी इसमें पढ़ने वाले हैं। ठीक, जब उन्होंने ये सिद्ध कर दिया कि लाइट का पार्टिकल नेचर है, तब घमासान फिर से शुरू, क्योंकि पिछली सारी बातें जिसमें हम reflection, refraction, interference, diffraction and polarisation, ठीक है, पूरा शॉर्ट में जल्दी जल्दी लिखते जा रहा हूं, कोई दिक्कत नहीं। तो इन सब में ये प्रूफ हो गया, ये सारी की सारी चीजें लाइट के वेव नेचर से ही प्रूव हो रही हैं, पार्टिकल नेचर से नहीं हो रही हैं। फिर लास्ट में जो आ रहा है photoelectric effect, ठीक, तो अब इसमें चल रहा है आपका पार्टिकल नेचर, इसमें कैसे भी वेव नेचर से कोई भी बात एक्सप्लेन नहीं हो पा रही, तो फिर पंगा फंस गया। अब इतने सारी की सारी चीजें, इनमें से दो चीजें शुरू की पार्टिकल नेचर से एक्सप्लेन कर ली थी न्यूटन ने, पर ये कैसे वेव नेचर से नहीं हो रही, सॉरी कि ये कैसे भी पार्टिकल नेचर से नहीं हो रही, ये वेव नेचर से ही हो रही है, और ये पार्टिकल नेचर से हो रही है, वेव नेचर से नहीं हो रही। तो घमासान फंस गया कि नहीं कि भाई साहब लाइट पार्टिकल है या वेव है कि है क्या ये आखिर। ठीक, कुछ चीजें और एक्सप्लेन करी हैं वैज्ञानिकों ने, इनमें से एक वैज्ञानिक ऐसे आए हैं जो इनके घमासान को रोकने वाले हैं, शांत करने वाले हैं, लाइट पार्टिकल नेचर वाले, वेव नेचर वाले, जे आए बीच में दोनों हैं, पार्टिकल भी है और वेव भी है। इन्होंने बड़े शानदार तरीके से लोगों को समझाया है और एक्सप्लेन किया है चीजों को। उन्होंने कहा कि कोई भी पार्टिकल वेव की तरह व्यवहार कर सकता है और कोई भी वेव पार्टिकल की तरह व्यवहार कर सकती है, बशर्ते ये देखना होगा उसका मास क्या है, उसकी वेलोसिटी क्या है, मतलब कुल मिलाकर के मोमेंटम क्या है। अगर आप इलेवंथ क्लास में जाए, इलेवंथ क्लास की, इलेवंथ की पूरी फिजिक्स पढ़ें तो उसमें आप शुरू में से ये देखेंगे कि लाइट के बारे में, अगर तुम लाइट के बारे में सॉरी किसी भी पार्टिकल के बारे में दो चीजें जानते हो, एक मोमेंटम और एक एनर्जी, तो उससे सारी की सारी चीजें पढ़ी जा सकती हैं, क्योंकि मोमेंटम से ही फोर्स डिफाइन होता है, मोमेंटम से वेलोसिटी वगैरह, मास वगैरह, ये सारी की सारी चीजें डिफाइन हो जाती हैं। काइन अगर आपको अगर एनर्जी के बारे में पता चल जाए तो फिर एनर्जी ही डिफरेंट टाइप की, potential, kinetic, elastic potential energy, फलानी एनर्जी, सब कुछ हमें इलेवंथ में पढ़ना होता है। अगर दो बातें ही पता चल जाएं लाइट किसी भी पार्टिकल के बारे में, किस किस क्या क्या, एक मोमेंटम और एक एनर्जी, तो हम पूरी फिजिक्स को एक्सप्लेन कर पाएंगे, इलेवंथ वाले को भी और यहां पर भी ट्वेल्थ वालों को भी। तो इसीलिए डी ब्रोगली नामक वैज्ञानिक ने, कौन से वैज्ञानिक ने, डी ब्रोगली नामक वैज्ञानिक ने क्या करा, उन्होंने कहा कि लाइट पार्टिकल है और वेव भी है, दोनों चीजें हैं। उन्होंने कहा कि हर एक पार्टिकल वेव और हर एक वेव पार्टिकल जैसा व्यवहार कर सकती है, कुछ चीजों का ध्यान देना पड़ेगा, इनके मासेस किस हिसाब के हैं और इनकी वेलोसिटीज किस हिसाब की हैं, और इनके मोमेंटम और एनर्जी है वो उन्होंने लिख दिया कि भाई साहब हर उस पार्टिकल का जो मोमेंटम है वो है एच बाई लैम्डा और जो एनर्जी है वो है एच सी बाई लैम्डा। ये दो बातें कह दी, क्रांति ला दी जमाने में ये दो बातों से। कैसे समझाता हूं मैं आपको। मोमेंटम क्या चीज होती है बच्चों, मोमेंटम होती है एमवी, और एनर्जी काइनेटिक पोटेंशियल या किसी भी प्रकार की एनर्जी हो वो अलग अलग उसके फॉर्म होते हैं। उसके उसके लिए तुम्हें सब ये बात पता है कि सबकी यूनिट जूल ही होती है, सबका डायमेंशनल फॉर्मूला सेम होता है, M R square T minus two, ये पता होता है। पहली बात, मोमेंटम में ही इसे दुनिया भर के फॉर्मूले बना देंगे, दुनिया भर की चीजें इसी में बना देंगे। आपको एक बार समझ में आ जाएगी तो फिर आप भी एक्सप्लेन कर पाएंगे सब चीजों को। पहले हम आपको बिल्कुल किताब की तरह से नहीं पढ़ा रहे हैं। पहली बात तो किताब में शुरू करेंगे कि इलेक्ट्रॉन एमिशन क्या होता है, सरफेस पे इलेक्ट्रॉन गिरे तो photoelectric effect क्या होता है, ऐसी कहानी मैं आपको सुना चुका हूं पहले। इस कहानी को यहीं से शुरू करते हैं, इनके बारे में पहले सारी की सारी चीजों को समझने की कोशिश करते हैं। एक बार ये सीन समझ जाएंगे तो फिर आपको अपने आप पता चलेगा कि अच्छा भाई साहब डेविसन जर्मर एक्सपेरिमेंट कैसे हो रहा है, लेनार्ड और हॉलबर्ग के ऑब्जर्वेशन कैसे हो रहे हैं, वे क्या लिखना चाह रहे होंगे। इसीलिए पहले इसका मैकेनिज्म समझिए, क्योंकि न्यूमेरिकल पोर्शन उसी से होगा, चैप्टर न्यूमेरिकल बहुत आएंगे, इसीलिए इन बातों में बहुत ध्यान देना है विशेष, ठीक, इस बात का विशेष ध्यान रखना। हाँ देखिए ध्यान से, तो मोमेंटम है MV, energy S C by lambda. एक बार तो शुरुआत में आईआईटी में जो डायमेंशनल फॉर्मूला ही फिल इन दी ब्लैंक्स में आ गया था एच का, देख लीजिए इसको भी। एच क्या होता है इसमें? एच होता है प्लैंक्स कांस्टेंट, प्लैंक का नियतांक, प्लैंक्स कांस्टेंट। इसकी वैल्यू होती है बच्चों 6.63 into ten to the power minus thirty four. अब इसमें से और चीजें देख लो कि ये हो गई वेवलेंथ यानी कि मीटर, तो ये हो गया जूल, एनर्जी की यूनिट क्या चल रही है, M L square T minus two, तो इसके आगे पीछे यूनिट लगा भी दूंगा मैं, तो M L square T minus two, और एच सी क्या है, एल अपॉन टी, यानी कि सी स्पीड है ऑफ लाइट है वैक्यूम में, और लेमड़ा क्या है, लेमड़ा मीटर है, तो एक मीटर से एक मीटर कट जाएगा और टी की पावर माइनस टू में एक गुणा हो रहा होगा तो टी की पावर माइनस वन। यही तो डायमेंशनल फॉर्मूला हो गया किसका, प्लैंक्स कांस्टेंट का। इन्होंने कहा कि एच जो है प्लैंक्स कांस्टेंट और उसकी यूनिट क्या हो गई, किलोग्राम मीटर स्क्वायर प्रति सेकंड, किलोग्राम मीटर स्क्वायर प्रति सेकंड, ये है प्लैंक्स कांस्टेंट। और ये लेमड़ा है वेवलेंथ, लेमड़ा क्या है, वेवलेंथ है बच्चों। समझते चलना एक एक बात को, ये जो कहा जा रहा है उसी से सब कुछ एक्सप्लेन होगा, ठीक। जैसे जैसे इन्होंने बताया कि किसी भी पार्टिकल के पास ये भी मोमेंटम हो सकता है भाई, लेकिन मोमेंटम वेव में कहां से आ गया, मोमेंटम में वेवलेंथ कहां से आ गई, यही बात, इसीलिए उसे हम पढ़ने वाले होते हैं de broglie's hypothesis के नाम से, क्योंकि एक परिकल्पना है ये, एक इन्होंने एक ऐसा विचार प्रकट किया जिससे कि सारी की सारी चीजें एक्सप्लेन हो पा रही हैं। पार्टिकल के वेव नेचर और वेव के पार्टिकल नेचर एक्सप्लेन हो पा रहे हैं, जिससे भाई साहब कुल मिलाकर के आप कह दें कि जो पार्टिकल नेचर और वेव नेचर के बीच में घमासान है वो आके शांत कर दिया जी, एकदम से ऐसे आदमी, ठीक है, बहुत भले आदमी बेचारे थे, मरे हुए इनको बहुत साल हो गए। सुनिए अब ध्यान से, H C by lambda energy, H by lambda momentum, और एच प्लैंक्स कांस्टेंट है, डायमेंशनल फॉर्मूला ये है। ये किसके बारे में कहा उन्होंने, कहा लाइट के, लाइट के बारे में तो छोड़ो, कोई भी पार्टिकल ही वेव जैसा और कोई भी वेव पार्टिकल जैसा व्यवहार कर लेगी। अब सोचो लाइट आ रही थी, मैंने तुम्हें पहले भी कहा था कि न्यूटन ने कहा भाई साहब कार्पुस्कुलर नाम का पार्टिकल आ रहा है, तो पार्टिकल आ रहा है तो उसके पास उसका मास कम है, ठीक है, तो मास नेग्लिजिबल है। तो इस प्रकार से अगर नेग्लिजिबल मास से उसका मोमेंटम निकाला जाए, उसकी एनर्जी निकाली जाए, वो उसकी जगह आप इससे भी निकालेंगे तो इक्वेट करेंगे तो एक जैसी ही बातें आएंगी। इसीलिए ये बातें एकदम से ऐसी आई जिससे, अ, लोगों को लगने लगा कि हाँ ये दो प्रकार का नेचर रख सकती है लाइट, और वो सारी की सारी चीजें भी एक्सप्लेन हो पा रही हैं, पुरानी भी हो गई, नई भी हो गई, कलेश खत्म हो गया, ठीक है। तो अब हम शुरुआत करेंगे photoelectric effect की। उससे पहले लाइट को पार्टिकल मान करके और उसका मोमेंटम ये मान करके, एनर्जी ये मान करके पहले इसकी मैकेनिज्म समझते हैं। किसकी? लाइट के पार्टिकल की। आगे एल्बर्ट आइंस्टाइन नामक वैज्ञानिक ने भी, नामक क्यों कह रहा हूं भाई साहब, दुनिया जानती हूं, है। तो उन्होंने भी ये एक्सप्लेन किया है कि ये जो पार्टिकल है लाइट का वो ऐसे है, पैक एनर्जी की थैलियां होती है, समझ ले। ऐसे मान ले मैंने भरी, ऐसे गुब्बारे भरे, होली आ रही है तो गुब्बारे भरेंगे ऐसे और फेंक के देंगे किसी के मुंह में, तो गुब्बारे हो गए रंग के। वैसे ही मान लो वो एनर्जी का गुब्बारा है, ऐसे भरा हुआ है, ठीक है, तो ऐसे करके फेंक के मारा जाए तो वो इस प्रकार से उन्होंने कहा कि ये छोटे छोटे बहुत छोटा पार्टिकल, क्वांटम पार्टिकल, उसका नाम क्या है? फोटोन। उसकी एनर्जी क्या है? ये। उसका मोमेंटम क्या है? ये। ऐसे करके बताया है भाई साहब आइंस्टाइन ने, है। तो उस पर भी हम आने वाले हैं, पहले इस बात को नोट करिए, फिर हम इसके मैकेनिज्म को समझते हैं। मान लिया गया है कि लाइट आ रही है ऐसे सीधे सीधे दुनिया भर के ऐसे पार्टिकल आ रहे हैं, दुनिया भर के क्या आ रहे हैं? फोटोन। अब इनके नाम पार्टिकलों को तुम फोटोन ही लोगे, ठीक है, आज से। और समझ लो वो पार्टिकल कैसा है, पार्टिकल में मास, कोई मास नहीं, मास डिफाइंड नहीं, क्यों वो भी अभी समझाऊंगा, ठीक। लेकिन उसके पास एनर्जी है और वो कितनी है? H C by lambda, momentum H by lambda, ठीक है। इस प्रकार से आपको समझाऊंगा अभी, ठीक है। फोटोन नाम मान लीजिए उसका आपका, है, ठीक है। फिर इसकी मैकेनिज्म समझते हैं, उसके बाद आगे कहानी पढ़ेंगे। स्क्रीनशॉट लीजिए। तो देखो पहली बात हो गई बच्चों, मोमेंटम जो है वो है एच बाई लेमडा के बराबर और एनर्जी जो है वो है एच सी बाई लेमडा के बराबर। अब जैसे मान लो कि एक बॉल आ रही है जिसका मास है 100 ग्राम, ठीक है, और 10 मीटर पर सेकंड से चल रही है, है, तो इसका मोमेंटम क्या होगा? मोमेंटम होता है एमवी। मोमेंटम से क्या चीज पता चल जाती? पहली बात ये समझते हैं मोमेंटम क्या होता है। देखो किस वजह से मोमेंटम के बारे में पढ़ना होता है, थोड़ा सा समझे ना, बिल्कुल भी टेंशन फ्री रहना, सारी बेसिक से बातें करेंगे, दिमाग नहीं लगाना ज्यादा अपना। देखो आपसे मैं से मान लो, आपसे मैं कहूं कि एक चीज आ रही है 10 की स्पीड से, एक आ रही 100 की स्पीड से, किसको रोकना कठिन है? तो आप कहेंगे ऑब्वियस सी बात है भाई साहब, 10 वाली को रोकना सरल है और 100 वाली को कठिन है। पर मैंने कह दिया 10 की से आ रहा है ट्रक और 100 की से आ रही छोटी वाली बॉल, चाइना वाली। अब बताओ किसको रोकना कठिन है? तो बॉल को तो भी रोक सकते हो पर ट्रक को रोक नहीं सकते। अब ऐसे ही दूसरी बात मैं कहूं कि एक चीज को 5 की स्पीड देनी है और एक चीज को 100 की स्पीड देनी है, बताओ किसको किसकी कितने की दी जाए, आ, किसको दे, स्पीड 100 देना सरल होगा कि या 5 देना कट कट सरल होगा? ऐसे करके आपसे सवाल पूछ लिए जाएं तो आप इनमें से ये दोनों बातें नहीं कह सकते। क्यों? क्योंकि इन दोनों में आपको दोनों चीजें पता होनी चाहिए, मास भी पता होना चाहिए, वेलोसिटी भी पता ही होनी चाहिए, ठीक है। तो तभी हम इन चीजों को डिफाइन कर पाएंगे। इसका मतलब कुल मिलाकर के मैं कहना चाह रहा हूं कि मुझे मोमेंटम पता होना चाहिए, मास और वेलोसिटी दोनों ही पते होंगी, तभी हम किसी भी कितना फोर्स लगा रहे हैं ये पता चल पाएगा। और इन दोनों का प्रोडक्ट ही क्या कहलाता है? मोमेंटम कहलाता है बच्चों, ठीक है। तो मोमेंटम पता होगा तभी हम चीजों को डिफाइन कर पाएंगे। अब ऐसे ही समझिए, इसका मोमेंटम कितना होगा? मास और वेलोसिटी का प्रोडक्ट, और डायरेक्शन किधर होती है? मोमेंटम वेक्टर क्वांटिटी है, ये 11th में हम पढ़ के आए हुए हैं पहले से ही। डायरेक्शन किधर होती है? जिधर वेलोसिटी की डायरेक्शन है, यानी कि इसका जो मोमेंटम हो गया तो वो सौ बट्टे हजार, एक तो एसआई टर्म में बदलो इनको, और भाई टेन, भाई कितना हो गया? 1 किलोग्राम मीटर प्रति सेकंड, ये हो गया मोमेंटम।
अब इसकी वेवलेंथ पूछ ली जाए, मान लो इस मोमेंटम की वेवलेंथ, क्योंकि इस मोमेंटम को एच बाई लेमडा के इक्विवेलेंट भी कर सकते हैं। मतलब कि जी 100 ग्राम की बॉल अगर 10 की स्पीड से चल के जा रही तो उसकी वेवलेंथ क्या होगी? देखो इनके हिसाब से करते हैं, थोड़ा समझना। एच बाई लेमडा बराबर एक, मोमेंटम एक है इसका, तो लेमडा बराबर क्या आ गया? 6.63 into ten to the power minus thirty four, क्योंकि भाई साहब एच की वैल्यू तो यही है और इसको एक से भाग देंगे, आया कि नहीं आया? ठीक है, अब सुनिए ध्यान से, ला, लाइट जो है, लाइट की वेवलेंथ 380 नैनोमीटर से वेव नेचर मान के 780 नैनोमीटर तक मानी गई है। नैनोमीटर, मीटर का दस की घात माइनस नौ भाग। सोचो अगर तुमको मैं एक वेव बनाऊं ऐसे, यहां पे मैंने एक वेव बना दी, ये ये तो यही वाली लेंथ तो वेवलेंथ होती है बच्चों, जिसमें एक कंप्लीट वेव बन रही वैसी रिपीट हो रही, तो इसे क्या कहते हैं? वेवलेंथ। अब इसकी वेवलेंथ आप लगभग कह सकते हैं एक दो तीन चार पांच सेंटीमीटर की कह सकते हैं, करीब पांच सेंटीमीटर, ज्यादा कह दी मैं, एक या दो सेंटीमीटर की आप करीब ऐसे कह सकते हैं। पंद्रह सेंटीमीटर की स्केल इतनी बड़ी आती है, कह सकते हैं कि नहीं? ठीक है, अब बताओ अगर मैं इसको छोटा करता जाऊं, अब इसकी वेवलेंथ कितनी कह लोगे आप? आप कह लोगे चलो मान लो कि आधा सेंटीमीटर हो गई। अब मैं इसको और छोटा कर दूं, तुम कहोगे जो सीधी चल रही वेव है ही नहीं, क्योंकि इसकी वेवलेंथ कम है। तो जैसे वेवलेंथ कम होती जाएगी ये लगता जाएगा कि जब वो वेव बनी नहीं रही, वो सीधे सीधे चल के जा रहा है कुछ। यही वो कहना चाह रहे हैं। सोचो कि अब ten to the power minus thirty four metre है, जब तुम्हें इसकी वेवलेंथ अगर तुम निकालोगे ना तो अप्रोक्सीमेट मिलीमीटर में तो ये है, और लाइट का है, लाइट की 380 नैनोमीटर के करीब है, तो ये तो उससे भी छोटी है, तो ये तो और सीधी लगेगी। अब सौ किलो, सौ ग्राम की बॉल के लिए वेवलेंथ आ रही है दस की घात माइनस चौंतीस, तो ये तो लगे दिखाई भी नहीं देगी, तो इसीलिए ये सीधी सीधी चलती हुई दिखाई देगी। हालांकि जो मानना है कि छोटी सी वेव बन रही इसमें भी, तो इससे बात कहेगी भी गई और कहीं से भी नहीं लग रही, बाल कट भी गए, कटे से भी नहीं लग, लग रहे, ऐसा इन्होंने कर दिया भाई साहब प्रोग्राम से। इसीलिए तो de Broglie को नोबेल प्राइज मिला है। ऐसा तो हम भी गांव में सर लड़ाई रोज शांत करवा देते, तो हमें कहीं नहीं मिल रहा, मिलेगा रुक जाइए। देखो तो इस प्रकार से इन्होंने कहा कि अब अगर सोचो, एक बात सोचो, और मास कम हो जाए, क्या कम हो जाए? मास। तो मास कम हो जाए तो मोमेंटम कम हो जाए। मोमेंटम मान लो अब ऐसे आ गया one into ten to the power minus thirty, इस प्रकार का आ गया किलोग्राम मीटर प्रति सेकंड, ये मोमेंटम आ गया। तो सोचो वेवलेंथ क्या होगी? एच बाई मोमेंटम होगी कि नहीं होगी? एच बाई मोमेंटम और one into ten to minus thirty four, और ये हो गया six into ten to minus ये थर्टी और ये माइनस थर्टी फोर। अब बताओ ये माइनस चार बची कि नहीं? अब ये जीरो पॉइंट छह मिलीमीटर है, अब वेवलेंथ दिखाई देने लगी कि नहीं देने लगी? मतलब छोटे मासेस के लिए वेवलेंथ ऐसी है जो दिखाई देखने योग्य है, जो देखने योग्य है। मतलब मोमेंटम कम रहा वेव बढ़िया बनी हुई दिखाई दी। इसका मतलब रस्सी में जो वेव बनाई जा रही उसमें मान के चल रहे होंगे कि इसका मोमेंटम, अ, कमजोर सा है। मेरी बात समझ आई कि नहीं? ठीक है, तो इस प्रकार से ये चीजें एक्सप्लेन करी गई कि कोई भी पार्टिकल वेव जैसा व्यवहार दिखा जा सकता है या कोई भी वेव पार्टिकल जैसा व्यवहार दिखा सकती है। मोमेंटम के इसी से बहुत सारे फॉर्मूले बना के तैयार करे जा सकते हैं। कैसे करे जा सकते हैं हम बताते हैं आपको। पहले इसको स्क्रीनशॉट लीजिए, समझने की कोशिश करिए। ऐसा एक एनसीईआरटी में क्वेश्चन एक दो दे रखे हैं कि एक बॉल इतनी स्पीड से जा रही है, उसकी वेवलेंथ बताइए, डी ब्रोगली वेवलेंथ बताइए, ऐसे करके बताए गए हैं। हालांकि ये हाइपोथेसिस है, लेकिन चीजों को बहुत अच्छे से एक्सप्लेन करती है, सारी की सारी चीजों को नेचर की पूरी सिमेट्री को एक्सप्लेन कर सकती है कि कैसे कि पार्टिकल वेव है और वेव पार्टिकल, इस प्रकार से नेचर की सिमेट्री को इसके द्वारा एक्सप्लेन किया जाता है। स्क्रीनशॉट लीजिए, आगे बात करते हैं। देखिए आगे इन्होंने कहा भाई साहब कि अगर मैं ऐसे लिख सकता हूं एम बी बराबर एच बाई लेमड़ा, और यहां से लेमड़ा को लिखा जा रहा है एच अपॉन एम वी। चूंकि आपको मालूम है कि काइनेटिक एनर्जी होती है हाफ एम वी स्क्वायर, और अगर मैं इसमें एम का गुणा और एम का भाग दे दूं तो ये हो जाएगा आपको M square V square by two M बराबर काइनेटिक एनर्जी, यानी कि ये मोमेंटम है कि नहीं है बच्चों। तो एम वी क्या हो गया यहां से टू एम काइनेटिक एनर्जी का अंडर रूट हो गया कि नहीं। तो हम वेवलेंथ को ऐसे भी लिख सकते हैं H by under root two M K, या फिर चेंज इन काइनेटिक एनर्जी या काइनेटिक एनर्जी। जब हम कहेंगे किसी भी इलेक्ट्रॉन को दौड़ा रहे हैं, प्रोटॉन को दौड़ा रहे हैं, चार्ज को दौड़ा रहे हैं, तो वर्क एनर्जी थ्योरम लगाओ तो W C plus W X N C plus W external बराबर डेल्टा के। वर्क एनर्जी थ्योरम यही तो होती है बच्चों। मतलब किसी भी चार्ज पार्टिकल को दौड़ाया जा रहा हो, अब दौड़ाया तो हवाई में जाएगा ना, तो हवा में घिसट के तो जाएगा नहीं, तो फ्रिक्शन व्रिक्शन लगे, और कोई पकड़ के तो ले नहीं जा रहा हाथ से, तो एक्सटर्नल फोर्स लगे, तो एक्सटर्नल वर्क डन और नॉन कंजर्वेटिव के वर्क डन जीरो आते हैं, तो work done by conservative force कुल मिलाकर के हम कह सकते हैं चेंज इन पोटेंशियल एनर्जी या फिर पोटेंशियल एनर्जी, ठीक है, जो कि चेंज इन पोटेंशियल एनर्जी या work done by conservative forces, इसको पोटेंशियल डिफरेंस के टर्म में ऐसे लिखा जा सकता है, डेल्टा we बराबर डब्ल्यू कंजर्वेटिव बाई क्यू। तो इसको हम लिख सकते हैं, माइनस का चिन्ह एक होता है, माइनस के चिन्ह पर ध्यान मत दीजिए, यानी डब्ल्यू कंजर्वेटिव हो गया क्यू डेल्टा वी, कितना हो गया क्यू डेल्टा वी। तो हम ऐसे भी लिख सकते हैं क्यू डेल्टा वी बराबर चेंज इन काइनेटिक एनर्जी या फिर काइनेटिक एनर्जी। तो क्यू क्या है, कौन दौड़ाए जाएंगे अभी, इलेक्ट्रॉन दौड़ाए जाएंगे, क्योंकि सरफेस पे से इलेक्ट्रॉन ही निकल रहे होंगे। तो अगर चार्ज इलेक्ट्रॉन है तो ई वी या डेल्टा वी को वी में लिख लिया, मतलब पोटेंशियल, तो वो काइनेटिक एनर्जी के बराबर होगा। इसीलिए ये डी ब्रोगली वेवलेंथ का formula H by under root two M E V के टर्म में भी लिखा जाता है, ठीक है। तो वोल्टेज के टर्म में ऐसे लिख लिया जाता है, काइनेटिक एनर्जी के टर्म में ऐसे लिख लिया जाता है, मोमेंटम के टर्म में ऐसे लिख लिया जाता है। काय क्या लिख लिया जाता है, क्या मतलब वेवलेंथ, कोई भी पार्टिकल दौड़ के जा रहा हो तो उसकी वेवलेंथ क्या है वो उसके बारे में बात कर रहे हैं। Three by two N R T, this is the formula for kinetic energy.
ठीक है। अब क्या है कि अगर मैं इसमें काइनेटिक एनर्जी का फॉर्मूला क्या है, जब पार्टिकल्स हवा गैसेस वगैरह है तो हम इसको काइनेटिक थ्योरी ऑफ गैसेस में पढ़ने वाले हैं, ठीक है। तो हम इसको ऐसे भी लिख सकते हैं H upon two multiply three by two N R T, ठीक है, का अंडर रूट। तो इस प्रकार से थ्री, और यहाँ पे एक मास और लगा हुआ है ना, तो एम और चल रहा है साथ में ही। अब इन दोनों में से इन चीज़ों को मिला करके हम कह सकते हैं फॉर वन मोल के लिए एन के टी, ठीक है, अंडर रूट थ्री, तो इसे साफ करके मैं यहाँ लिखे दे रहा हूँ H upon under root three K T. यहाँ के होता है बोल्ट्जमैन कांस्टेंट, तो लैम्बडा का फॉर्मूला बोल्ट्जमैन कांस्टेंट के रूप में भी ऐसे लिखा जा सकता है, आगे आपको पढ़ने को मिल जाएगा, ठीक है। एक सवाल इसमें दे रख, दे रखा है, यहाँ पे टेम्परेचर वगैरह सब कुछ दे रखा है, क्योंकि आप इसको ऐसे समझिए, जैसे टेम्परेचर बढ़ाओगे तो एनर्जी बढ़ेगी पार्टिकल्स की, हवा आए तो हवा में भी देखो तुमने देखा गर्मियों में तेज आंधी आती, क्यों? क्योंकि टेम्परेचर बढ़ता है, गर्मी बढ़ती है, गर्मी बढ़ने से कारण पार्टिकल्स में एनर्जी मिलती है, वो तेजी से दौड़ते हैं। तो ऐसे ही पार्टिकल तेजी से दौड़ेंगे तो उनकी एनर्जी बढ़ेगी, तो वेलोसिटी बढ़ेगी, तो ऑब्वियसली वेवलेंथ में फर्क पड़ेगा, क्योंकि मोमेंटम वेलोसिटी वही बात तो एक ही है, ठीक है। इसलिए वेवलेंथ का फॉर्मूला इन रूपों में आपको पढ़ने को मिलेगा। कुल मिलाकर के मैं कहना चाह रहा हूं कि कोई भी लाइट का पार्टिकल हो या किसी भी प्रकार का पार्टिकल हो, ठीक है, उसके पास वेव नेचर हो सकता है और उसकी वेवलेंथ जो होती है वो ऐसे प्रकार से लिखी जा सकती है मोमेंटम की मदद से, ठीक है। अब दूसरी बात पे आ रहे हैं एनर्जी, और एनर्जी का जो फॉर्मूला है that is H C by lambda. और आपको एक बात पता है, वी बराबर एफ लैम्डा, और वी क्या है, सी स्पीड ऑफ लाइट, तो सी बाई लैम्बडा को हम एफ बी कह सकते हैं। तो एनर्जी का फॉर्मूला एच एफ बी लिखा जाता है बच्चों। तो एनर्जी के फॉर्मूले दो बनाए गए हैं, एच सी बाई लैम्बडा और एच एफ, किन के द्वारा, यही डी ब्रोगली के द्वारा। अब एफ क्या है, यहां फ्रीक्वेंसी है, ठीक है, और एच तो आपको मालूम ही है, और सी क्या है, स्पीड ऑफ लाइट, और लैम्बडा क्या है, वेवलेंथ। पर एक चीज और मैं आपको बता दूं, ज्यादातर एनर्जीज आपको जो मिलने वाली होंगी क्वेश्चंस में, वो जो छोटी एनर्जी होती है इलेक्ट्रॉन, ऐसा नहीं मतलब मान लो कि ट्रक जेसीबी भरवाए इलेक्ट्रॉन और लगा दिए, तो भाई इलेक्ट्रॉन कैसा है, तुमने कभी जीवन में देखा नहीं इलेक्ट्रॉन, हमने कौन सा देखा है, कोरी सेकिम देना है। एक बार हमने देखा तो राजू कुआ खड़ा था इलेक्ट्रॉन, तो ऐसे कह भी सकते हैं। <laughs> तो इलेक्ट्रॉन जो है किसी ने देखा है नहीं, ठीक, बहुत कम, अत्यंत कम मास है, ठीक, कितना मास है भाई साहब, nine point one into ten to power minus thirty one kilogram. आप बताइए आप काय कितनी एनर्जी देनी पड़ेगी इसको, है? बताओ कितनी एनर्जी देनी पड़ेगी, मामूली सी। इसीलिए वो एनर्जी काय में लिखी जाती, इलेक्ट्रॉन वोल्ट में, ठीक, इलेक्ट्रॉन वोल्ट में लिखी जाती। नहीं, पंद्रह हजार जेसीबियों के द्वारा एक इलेक्ट्रॉन को उठाया गया, इतनी एनर्जी चाहिए होती इलेक्ट्रॉन उठाए, इतनी एनर्जी जरूरत है क्या, मामूली सी इलेक्ट्रॉन वोल्ट में एनर्जी। तो फिर एनर्जी आपको इलेक्ट्रॉन वोल्ट में ही मिलेगी, तो ये भी डिफाइन करवाया जाता है। बताओ एक इलेक्ट्रॉन वोल्ट क्या है, एक इलेक्ट्रॉन वोल्ट को डिफाइन करो, ठीक है। तो एक इलेक्ट्रॉन वोल्ट मतलब एक इलेक्ट्रॉन को एक वोल्टेज में दी गई एनर्जी। देखो मैंने कहा नहीं काइनेटिक एनर्जी बराबर क्यू डेल्टा वी, आ गई वही बात। हाँ, तो बस एक इलेक्ट्रॉन वोल्ट होती है एक इलेक्ट्रॉन को एक वोल्टेज दी गई एनर्जी। तो भाई एक इलेक्ट्रॉन का चार्ज कितना है, one point six into ten to the power minus nineteen, और कितने वोल्टेज, एक वोल्टेज। तो ये एनर्जी कितने जूल हो गई, तो वन इलेक्ट्रॉन वोल्ट बराबर हो गया one point six into ten to the power minus nineteen joule. इतनी एनर्जी को एक इलेक्ट्रॉन वोल्ट कह दिया। छोटी यूनिट बना रहे हैं क्योंकि थोड़ी एनर्जी से ही काम चल रहा है, इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रॉनों को कम एनर्जी से ही काम चलाना पड़ता है, ये बात समझ लीजिए आप, ठीक है। तो एक इलेक्ट्रॉन वोल्ट एनर्जी इतनी मामूली सी होती है। इसका यूज क्या होने वाला है वो भी समझाएंगे अभी। तो एक जूल को इलेक्ट्रॉन वोल्ट में बदलना हो तो one upon one point six into ten to the power minus nineteen electron volt के रूप में लिख सकते हैं। अभी जरूरत पड़ेगी और अभी जो फॉर्मूले बना रहा हूं उसमें भी जरूरत पड़ेगी, इसलिए ये आपको बताया गया। स्क्रीनशॉट लीजिए, बड़ी काम के फॉर्मूले हैं सारे के सारे, बड़ी जरूरी चीजें हैं, ठीक है। अब आ रहे हैं वो धीरे धीरे अच्छी अच्छी बातों पे आ रहे हैं, अच्छी बातें क्या होती बता रहे हैं अभी, ठीक है। इसका स्क्रीनशॉट लीजिए पहले। चलिए समझने की कोशिश करते हैं। तो एनर्जी का जो फॉर्मूला है बच्चों, एच सी बाई लेमड़ा, और इसमें अगर आप वैल्यूज पुट करते हैं six point six three into ten to the power minus thirty four और three multiply ten to the power eight metre per second divided by lambda. तो एक तो ये वैल्यू दोनों फिक्स है भाई, एच तो कांस्टेंट ही है और लाइट की स्पीड वैक्यूम में यही रहेगी, ठीक है। तो दोनों बातों को अगर मान लिया जाए, तो अगर इन दोनों को मान लिया जाए तो इनका मल्टीप्लाई किया जाए तो ये कितना होएगा, नाइन एट एटीन और नाइनटीन, ठीक है, ऐसे हो गया ना नाइनटीन पॉइंट एट नाइन और into ten to the power minus, इसको यहां से मार दो तो ये माइनस के हो गए आपके ट्वेंटी सिक्स। इसे आप ऐसे भी लिख सकते हैं वन पॉइंट नाइन एट नाइन या one point nine nine into ten to the minus twenty five divided by lambda energy को। एक्चुअली इसको two multiply ten to the power minus twenty five by lambda energy के फॉर्मूले को ऐसे भी लिख लिया जाता है, क्योंकि ये वैल्यू फिक्स है, तो आप इसको ऐसे भी याद रख सकते हैं two multiply ten to minus twenty five रख सकते हैं कि नहीं? हाँ बिल्कुल सर। क्यों? क्योंकि अगर इसमें केवल आपको वेवलेंथ पुट करनी हो डायरेक्ट आंसर मिलेंगे, इससे जूल में एनर्जी मिल जाएगी बच्चों। पर एक बात सोचिए, तुम्हें एनर्जी कहाँ में चाहिए? इलेक्ट्रॉन वोल्ट में, ठीक है, तो इलेक्ट्रॉन वोल्ट में चाहिए। और लाइट के केस में बात हो, किसके केस में बात हो? Case of, in case of light, तो लाइट के केस में बात हो तो लाइट की वेवलेंथ नैनोमीटर में ही होती है ना, हम्म, नैनोमीटर में होती है। तो फिर क्या करेंगे हम, ऐसे लिखेंगे E is equal to two into ten to the power minus twenty five, और अगर वेवलेंथ को हमने नैनोमीटर में लिख लिया तो ten to the power minus nine तो चल ही रहा होगा साथ में, चल रहा होगा कि नहीं चल रहा होगा, ठीक है। तो चलो ऐसे वेवलेंथ को नैनोमीटर में लिख लिया जाए सीधे सीधे, तो फिर हम इसको ऐसे भी लिख सकते हैं फॉर्मूले को जूल के रूप में। कैसे लिखेंगे, two into ten to the power minus twenty five और डिवाइडेड बाई माइनस के नाइन से अगर मैं भाग दे रहा हूं तो ये कितने हो गए, माइनस के सिक्सटीन डिवाइडेड बाई लैम्बडा। और लैम्बडा काय में चल रहा है अब, नैनोमीटर में, और एनर्जी काय में आ रही है, जूल में। तो एक तो आप ऐसे याद रख सकते हैं two multiply ten to the power minus sixteen और लैम्बडा नैनोमीटर में लिख के। ये याद क्यों रखवा रहा हूं, क्योंकि ये डायरेक्टली आपको बहुत मदद करने वाले हैं अगले चैप्टर में भी, उसके अगले चैप्टर में भी, एटम वाले में भी, ठीक है। क्योंकि ज़्यादातर वेवलेंथ लाइट के केसेस में किस में आ रही होंगी, नैनोमीटर में आ रही होंगी, ज़्यादातर वेवलेंथ को नैनोमीटर में ही लिखा जा रहा होगा, इसीलिए ऐसा याद रखिए। और इलेक्ट्रॉन वोल्ट में याद रखना और बढ़िया है, क्यों? क्योंकि एनर्जी इस इलेक्ट्रॉन वोल्ट में ही दे रखी होती है। तो मैंने अभी अभी आपको बताया है one electron volt is equal to one point six into ten to the power minus nineteen joule, या फिर one joule is equal to one upon one point six into ten to the power minus nineteen electron volt. तो ये जूल है, इस जूल को इलेक्ट्रॉन वोल्ट में कैसे लिखेंगे बच्चों, इसको ऐसे लिखेंगे one upon one point six into ten to the power minus nineteen. और वेवलेंथ काय में चल रही है बच्चों, नैनोमीटर में चल रही है। अगर मैं इन दोनों को भाग दे दूं और सॉल्व कर दूं, इसको यहां ले आइए, पॉइंट हटाइए, ठीक है, ये हो गया चार से पांच बार, और ये कितने बार हो गया बच्चों, चार बार। तो ये 1.2 समथिंग आएगा, 1.24, क्योंकि मैंने ये इसमें अप्रॉक्स वैल्यू ले ली है। तो ये वैल्यू आती है बच्चों 124, 1.24, और ये कितनी आगे पहुंच गई, आ, ये हो गई ten to the power plus की थ्री, और divided by lambda in nanometre चल रहा है, चल रहा है कि नहीं। तो इसलिए एनर्जी का फॉर्मूला ऐसे आप देखेंगे 1240 बट्टे लैम्बडा इन नैनोमीटर, ठीक है। और ये एनर्जी आपको काय में मिलेगी, इलेक्ट्रॉन वोल्ट में मिलेगी। ये एनर्जी का फॉर्मूला बड़ा महत्वपूर्ण है इस पूरे चैप्टर में, इसी से हम काम चलाएंगे और बहुत जल्दी जल्दी आपके न्यूमेरिकल्स होते चले जाएंगे। इसमें ऐसे ही इस्तेमाल करना है, वेवलेंथ आपको दे रखी। अब मैं कहूं मान लो कि एक जे रहा लट्टू, ठीक है, ये रहा लट्टू, यहां से छूट रहा है पीला प्रकाश 500 नैनोमीटर, प्रिय प्रकाश नहीं, 500 नैनोमीटर की वेवलेंथ है इसकी, ठीक है, 500 नैनोमीटर की वेवलेंथ छूट रहा है इस लट्टू में, फोटोन निकल के बाहर आया भाई सब, ये निकल रहा है, जैसे ही निकला बताओ इसकी एनर्जी क्या होगी इलेक्ट्रॉन वोल्ट में, ठीक है, तुरंत 1240 बट्टे 500 भाग दे दो सीधे सीधे, एनर्जी इलेक्ट्रॉन वोल्ट में मिल गई। कितनी मिली, आ, आ, ये आती है 2.48, ठीक, इतनी बार जरूरत पड़ी है शायद, हो सकता है कि गलत कमेंट बंद करना कि भाई सब कैलकुलेशन थोड़ी सी एरर हो, हाँ? ठीक, ध्यान सुनिएगा। तो ये इस प्रकार की एनर्जी आ गई, तुरंत मिली कि नहीं? नहीं तो तुम क्या करते, वेवलेंथ निकाल लिख रखते मीटर में, ये फॉर्मूले में एच सी बाई लैम्बडा में एच की वैल्यू गुणा भाग, जमाने में आग लग जाती भाई साहब, ठीक है। तो इतना सब करने की बजाय डायरेक्ट वैल्यूज मिलती हैं। इसका फायदा क्या है, क्योंकि अभी कहा जाएगा कि पीला प्रकाश, प्रिय प्रकाश, पीला प्रकाश जैसे ही किसी मेटल पर डाला गया, ठीक है, और मेटल का वर्क फंक्शन है दो इलेक्ट्रॉन वोल्ट। तो बताइए उसमें से इलेक्ट्रॉन निकल पाएगा कि नहीं निकल पाएगा? अब पीले की जगह लाल प्रकाश डाल दिया एक बार, एक ब्लट्टू और लिया जो रेड है जिसकी वेवलेंथ 800 नैनोमीटर है, तो दो बल्ब डाले गए, तो बताओ कौन सा बल्ब का प्रकाश इसमें से इलेक्ट्रॉन निकाल लेगा? अब वर्क फंक्शन क्या होता है इस पे भी हम आ रहे हैं, अभी तो इतना समझ लीजिए, वह वर्क फंक्शन वह वैल्यू है किसी भी मटेरियल से इलेक्ट्रॉन निकालने के लिए इतनी ताकत चाहिए तो ही तुम निकाल पाओगे, ठीक है। मान लो किसी घर में तुम्हारा सामान रखा है, बड़ा जबरदस्त है, तीन चार आदमी लेके जाओगे ताकतवर तो ही देगा, नहीं नहीं देगा। तो ऐसे जब इलेक्ट्रॉन धरे, दो इलेक्ट्रॉन वोल्ट जितनी ताकत तुम्हारे पास होगी तो ही ला पाओगे, नहीं नहीं ला पाओगे। ऐसी बात समझ लीजिए इसमें। तो बताओ 500 नैनोमीटर की लाइट पे तो एनर्जी है दो पॉइंट चार एक, दो पॉइंट चार एट, ये कैसी अंग्रेजी, द पैरेट मारे चोंच ऑन द पुल पर, ठीक, ऐसी अंग्रेजी चलेगी यहां तो भाई साहब, देखिए ध्यान से। अगले वाले का देख लें, 1240 बट्टे कितनी 800, काट दे इसको। अगर मैं इसमें वैसे ही सोच लूं तो ये 1 पॉइंट समथिंग है, दो पे तो पहुंची नहीं रही, तो ये जीवन में नहीं ला पा ला सकते इसके यहां से इलेक्ट्रॉन, तो ये तो अभी ला सकते हैं, पता नहीं ये भीतर चलेगा तो घर में खेलने चार जने और ले गया डंडा, तो ये भी नहीं ला पाए, ठीक है। तो इसको मैं ऐसा भी बताऊंगा मैं अभी आपको कि जरूरी कि जब जैसा ही जरूरी है कि भाई सरफेस पे टकराए तो ही इलेक्ट्रॉन लेके निकल आए, ठीक। कहीं घुस गया दूसरे बार, क्योंकि फोटोन होता है छोटा सा और इलेक्ट्रॉन एटम के सरफेस के बीच में होती खूब बड़ी जगह, न्यूक्लियस होते हैं ऐसे ऐसे, बताओ ये जरा जगह है, जब घुस गया घर में पकड़ के डाल ले, डाल ले आएगा इलेक्ट्रॉन, ऐसा भी हो सकता है भाई साहब, समझ के चलना पूरी बात है, ठीक है। तो ये लाल वाला इलेक्ट्रॉन नहीं निकाल सकता, ये इलेक्ट्रॉन निकाल सकता है, ये प्रक्रिया है, इसीलिए फॉर्मूले को ऐसे याद रखोगे ज्यादा बढ़िया रहेगा। स्क्रीनशॉट लीजिए, अगली बात बता। तो जैसा मैंने आपको बता दिया कि एक फोटोन की जो एनर्जी आ रही है, फोटोन लाइट का पार्टिकल है वो तो उसकी ऐसे आ रही है, जैसे 500 नैनोमीटर वाले की भी कितनी आई थी बच्चों, इसकी लगभग 2.5 इलेक्ट्रॉन वोल्ट की एनर्जी आई थी, ठीक है। अब बल्ब है 50 वाट का, 50 वाट का बल्ब है मान लो, समझने के लिए ध्यान सुनना, ठीक है। अब 50 वाट का बल्ब, तो इसकी इंटेंसिटी, इंटेंसिटी हमने क्या wave optics वाले टॉपिक में आपको पहले बता दी, इसलिए इसको मैं ज़्यादा एक्सप्लेन नहीं कर रहा हूं, वो video की लिंक भी यहाँ डिस्क्रिप्शन में होगी। तो पहले इंटेंसिटी के बारे में समझते हैं। तो इंटेंसिटी क्या बताया है, पावर पर यूनिट एरिया, 50 वाट का बल्ब है, तो इस जगह पर, तो इसके करस्पॉन्डिंग हम एक कंप्लीट स्फीयर बनाएंगे। तो इस जगह पर मान लो ये रेडियस है 2 मीटर, तो इस जगह पर इसकी जो इंटेंसिटी होगी वो कितनी होगी, पचास बट्टे फोर पाई दो का स्क्वायर, यही तो होगी बच्चों।
तो 50 वाट पावर, तो फिर अगर देखो आपको मैं एक बात बताऊं कि work done upon, upon time taken, ये पावर होती है, तो वर्क डन या एनर्जी बराबर होगी पावर इनटू टाइम। इसका मतलब 50 वाट का बल्ब 50 जूल प्रति सेकंड एनर्जी छोड़ रहा होगा। अब एक इलेक्ट्रॉन की एनर्जी है 2.5 इलेक्ट्रॉन वोल्ट, और इलेक्ट्रॉन वोल्ट वो है बहुत मरा धरा है भाई साहब, बिल्कुल इतना सा। तो ये तो बिल्कुल वैसी कहानी हो गई कि आपके पास एक ऐसे एटमाइजर है, बार बार वाली दुकान पर जाइए, वहां पर छिड़काव करने वाली मशीन होती जिससे भाई साहब ऐसे कर, ऐसे पानी से बूंदें निकलती। तो ऐसा समझ लीजिए जो पानी की बूंदें से निकल और इसमें भरा हुआ है पूरे में पानी, जे निकलना इसमें बूंदें, जे लगा आता डर, तुमने ये दबाया और इसमें से निकली बूंदें, जे भरा है इसमें। एक बूंद के पास है 2.5 इलेक्ट्रॉन वोल्ट और वो पूरी बम भरा 50 लीटर पानी, तो दुनिया भर की बूंदें निकलेंगी नहीं निकलेंगी? कितनी निकलेगी? एक बूंद का की का वॉल्यूम या एक बूंद का वजन, उसे हम कह रहे हैं एच सी बाई लैम्बडा, यानी कि एक फोटोन की एनर्जी और गुणा बहुत सारे फोटोन मिलाकर के हो गया टोटल एनर्जी। तो इसका मतलब पर सेकंड अगर बल्ब में से 50 जूल एनर्जी निकल रही है तो हम कह सकते हैं कि इसमें बहुत सारे दो ढाई वो ढाई इलेक्ट्रॉन वोल्ट के बहुत सारे फोटॉन्स निकल रहे होंगे, अगर ये प्रकाश पीला है तो, पीलिया है तो। ठीक, सुनिए ध्यान, अगर ये पीले कलर का प्रकाश है, समझ ली 500 नैनोमीटर वेवलेंथ का, तुम कहोगे भाई साहब पी, पीले वाले कलर की ये वेवलेंथ नहीं होती, समझाने के लिए मैं लाल वाले को ऐसे मान लो 800 कह रहा हूं, जैसे मान लो मैंने कह दिया कि वॉयलेट है 400 नैनोमीटर है, तो इसका मतलब अगर आपके पास जो 400 नैनोमीटर वाला लाइट है और एक बार 500 नैनोमीटर वाली लाइट है और एक बार 800 नैनोमीटर वाली लाइट है, खुद ही सोचना, बताओ किसकी एनर्जी ज्यादा है, 400, 500, 800। तो मैं पहले ही बता चुका हूं आप क्या करने वाले हैं, 1240 बट्टे लेमड़ा, और एक बार चालीस, चार सौ से भाग देंगे, एक बार 800 से भाग देंगे और एक बार 500 से भाग देंगे, तो आपको खुद ही पता चल गया कि यहां पर ये एक पॉइंट कुछ आ रही, यहां पे ये दो पॉइंट आ रही और ये और ज्यादा आएगी। तो इसका मतलब सबसे ज्यादा एनर्जी किसके पास है, जी वॉयलेट वाले के पास, और स-, और इसके पास 500 वाले के पास थोड़ी कम और 800 वाले के पास उससे भी कम। तो इसका मतलब 50 वाट के बल्ब में से लाल वाले अगर कलर की का बल्ब है तो फोटॉन्स निकल रहे होंगे ज्यादा, और अगर नीले वाले कलर का है तो फोटॉन्स निकल रहे होंगे कम। कितने निकल रहे होंगे ये समझिए। मैंने कहा एक फोटोन की एनर्जी एच सी बाई लैम्बडा और टोटल फोटोन है एन, तो टोटल एनर्जी हो गई ई, हो गई कि नहीं हो गई। अब जैसे मैं आपसे कह दूं कि यही भाई 500 नैनोमीटर वाला ही लाइट का प्रकाश है, तो उसकी एनर्जी पर सेकंड कितनी आ रही, 50 जूल। और एक फोटोन की एनर्जी कितनी है, 2.5 इलेक्ट्रॉन वोल्ट, तो कितने फोटोन होंगे, 50 बट्टे 2.5, पर ये इलेक्ट्रॉन वोल्ट में है वो जूल में है, तो वन इलेक्ट्रॉन वोल्ट बराबर 1.6 इंटू टेन टू माइनस नाइनटीन जूल। और इस प्रकार से इतने फोटॉन्स निकल रहे होंगे। अगर इसमें से आप ये 2 पॉइंट हटाएं तो ये 20 कर लें और 25 से इसे दो बार मार्ग धर दें, और क्या हो रहा है ये बचा आपका, इसमें से इसको और हटाएं, इसमें इसे 20 कर लें तो ये हो गया 1.2 point two into ten to the power twenty photons. दुनिया भर के निकल रहे हैं कि नहीं निकल रहे हैं? तो एक तो सीधे सीधे आप फॉर्मूला याद रख सकते हैं नंबर ऑफ फोटॉन्स के लिए, वो क्या हो गया, E total by H C by lambda. और ये भी किसके लिए है, पर सेकंड, क्योंकि पर सेकंड ही तो 50 जूल की पावर है, है तो उसे 50 जूल एनर्जी कह दिया हमने। तो number of photon emit per second. अब मान लो मैंने आपको एक सवाल दिया, मैंने कहा कि आपके पास एक 100 वाट का, क्या वाट का, 100 वाट का ऐसा बल्ब है जिसमें से जो फोटोन निकल रहा है उसकी वेवलेंथ है 620 नैनोमीटर, बताइए कितने फोटॉन्स निकल रहे होंगे। तो आप एक फोटोन की एनर्जी निकाल लीजिए, कैसे निकालेंगे, 1240 बट्टे 620, और ये आ गई आपकी 2 इलेक्ट्रॉन वोल्ट। कितनी आई, 2 इलेक्ट्रॉन वोल्ट। तो भाई साहब मैं कहूंगा नंबर ऑफ फोटॉन्स होंगे एन गुणा 2 इलेक्ट्रॉन वोल्ट बराबर 100, 100 वाट का ही तो है, तो 100 जूल पर सेकंड। ठीक है, तो हम मैं कह सकता हूं कि ये, ये जूल को पर सेकंड को, ये इलेक्ट्रॉन वोल्ट को कायम बदलो, जूल में बदलो, तो ये होगा 100 divide by two into one point six into ten to minus nineteen. ठीक है, तो इसको ऊपर ले जाइए, 19 और 2 21 हो जाएंगे, इसको ऐसा कर लीजिए five, five upon one point six multiply ten to the power twenty, यानी कि इस प्रकार से आप सॉल्व कर सकते हैं, यानी फोटोनों की संख्या आपको पता लगा सकते हैं। अब ऐसे आप खुद सोचिए कि एक छोटा सा बल्ब है तो फोटोन तो छोटा सा ही है, तो दुनिया भर के फोटोन निकल रहे हैं कि नहीं निकल रहे हैं? तो अपने आप ऐसा समझिए कि एक छोटा सा बल्ब फोटोन के फोटोन फैलते हुए चले जा रहे हैं और उनकी संख्याएं हैं वो इस प्रकार से हैं। ठीक है, तो एक बेसिक आइडिया आपको लग जाएगा। स्क्रीनशॉट लीजिए, अगली बात बता। पर कभी भी बल्ब की पावर है या फिर कुछ ऐसा नहीं दे रखा होता, दी कुछ और सीन दे रखा होता है, वो क्या, वो है इंटेंसिटी। मान लो मैंने कहा आपसे कि इस पर ऐसे इंटेंसिटी गिर रही है 50 वाट प्रति मीटर स्क्वायर की, 50 वाट प्रति मीटर स्क्वायर की इंटेंसिटी इस सरफेस पर गिर रही है, कितने फोटोन गिर रहे होंगे, ये ऐसे आपसे ये कैलकुलेशन आपसे करवाई गई। ठीक है, तो मैं आपको बता दूं कि पावर बाई एरिया इंटेंसिटी है तो पावर क्या हो गई, आई ए। तो फिर एनर्जी भी मैं कह सकता हूं आई ए वन सेकंड के लिए, किसके लिए कह सकता हूं, वन सेकंड के लिए।
नहीं तो फिर मुझे टाइम के साथ देखना जाए तो इंटेंसिटी को मैं लिखने वाला हूं आई ए टी, मगर वो टाइम से ज़्यादा फर्क नहीं पड़ता। हाँ, एक सेकंड में बहुत, एक सेकंड में दुनिया भर करोड़ों हंगामा मचा दिया था अभी, और एक सेकंड से काम चला लेंगे, ठीक है। तो एनर्जी हो गई आई ए, और आपको मालूम है एक फोटोन की एनर्जी है एच सी बाई लेमडा, तो कुल फोटोनों के लिए टोटल एनर्जी ही आई ए होगी, ठीक है। तो एन की वैल्यू हो जाती है I A lambda by H C. N is what? Number of photons. Number of photons का फॉर्मूला इंटेंसिटी के रूप में आपको ऐसे लिखना होता है, जैसे मैंने कहा 50 वाट मीटर प्रति सेकंड, 50 वाट प्रति मीटर स्क्वायर एरिया पर आपका की ये इंटेंसिटी की लाइट गिर रही है। अब आपसे कहा गया मान लो कि जिस सरफेस पे गिर रही है उसका एरिया है 2 मीटर स्क्वायर। कितना एरिया है बच्चों? 2 मीटर स्क्वायर, ठीक है। अब आपसे कहा गया बताइए कि इस पर कितने फोटोन गिर रहे होंगे, तो मैं कहूंगा एच सी बाई लेमडा, ऐसे ना करें, ऐसे ना करें, आपसे को पता भी होना चाहिए कितने फोटोन गिरने के लिए कौन सी वेवलेंथ, कौन से कलर की लाइट गिर रही है, वेवलेंथ कलर से आप समझा करो। मैंने कहा मान लो प्रिया प्रकाश कलर यानी पीला प्रकाश, सॉरी सॉरी 500 नैनोमीटर की वेवलेंथ की लाइट गिर रही है, तो मुझे एनर्जी पहले से ही पता है 1240 बटे 500 यानी कि 2.5 इलेक्ट्रॉन वोल्ट एनर्जी एक फोटोन की है, ई छोटा ही वाली है कि नहीं। तो इसका मतलब, इसका मतलब क्या हुआ बच्चों कि अगर इसकी एनर्जी जूल में लिखनी हो तो 2.5 1.6 into ten to the power minus nineteen joule energy of one photon हो गई कि नहीं हो गई, ठीक है। और टोटल एनर्जी क्या है? टोटल एनर्जी हो गई सौ, I into A, energy intensity into area, तो 100 जूल पर सेकंड। तो 100 में अगर मैं एक फोटोन की एनर्जी का भाग दे दूंगा तो मुझे एन फोटॉन्स मिल जाएंगे, 2.5 point five into one point six into ten to minus nineteen. इस प्रकार से, इस प्रकार से आपको पता चल जाएगा किसी भी इंटेंसिटी के कितने फोटॉन्स या कितनी एनर्जी के साथ गिर सकते हैं। तो एक कैलकुलेशन ये हो गई, एक एस्टिमेशन आपका ये हो गया। अगली बात आपको और समझाता हूं, सुनिएगा ध्यान से, क्योंकि सब कुछ पर सेकंड चल रहा है, एवरेज बातें चल रही हैं। एक फॉर्मूला आपने शायद पढ़ा हो, बताए दे रहे हैं, सेकंड लॉ ऑफ मोशन। नहीं पढ़ा तो रोएं बैठ के, नौवीं क्लास से शुरू होता है, कैसे यहां पर पहुंच जाएंगे, ठीक है। Second law of motion delta P by delta T, या फिर मैं कह दूं फोर्स बराबर change in momentum per unit time, इसी को कहते हैं सेकंड लॉ ऑफ मोशन, कहते हैं ना बच्चों, ठीक है। तो चेंज इन मोमेंटम और टाइम, एवरेज टाइम, अगर मैं मान लो वन सेकंड टाइम के लिए एवरेज फोर्स निकालना चाहूं, क्या करना चाहूं, एवरेज फोर्स, तो मैं ऐसा भी लिख सकता हूं एफ, अगर मैं इसको F D V by D T लिख रहा होता तो मैं लिखता D P is equal to F D T का इंटीग्रेशन, इधर भी इंटीग्रेशन। पर एवरेज फोर्स अगर निकाला जाता वन सेकंड में तो मैं कहूंगा integration of dP is equal to F.
ठीक है। अब इंटीग्रेशन ऑफ डीपी यानी चेंज इन मोमेंटम, वो इंटीग्रेशन का चिन्ह इसलिए लगा लिया, अभी हो सकता है वेरिएबल हो, पर फोटोन गिर रहे हैं, कांस्टेंट मोमेंटम इनके होते हैं एच बाई लैम्डा टाइप्स। तो मैं कहूंगा चेंज इन मोमेंटम बराबर force for one second, for what, one second. और ये इंटेंसिटी जो गिरती है वो एक सेकंड के ही गिरती। तो सोचो जब लाइट गिर रही होगी इस पे, फोटोन गिर रहे होंगे, टकरा रहे होंगे, टकरा रहे होंगे, तो क्या फोर्स भी लगा रहे होंगे इस पे? हाँ बिल्कुल लगा रहे होंगे सर, फोर्स लगा रहे होंगे, क्यों नहीं लगा रहे होंगे? कितना फोर्स लगा रहे होंगे? जितना इनके मोमेंटम में चेंज हो रहा है। अब मोमेंटम में चेंज हो रहा है, ये कैसे पता चले? ये पता चलेगा सरफेस की क्वालिटी से। सरफेस की क्वालिटी से कैसे? क्वालिटी ऑफ सरफेस कैसे बच्चों? सरफेस पहले बात, पहले सरफेस होते हैं परफेक्टली रिफ्लेक्टिंग, परफेक्टली रिफ्लेक्टिंग। सोचो तो यहां इनिशियल मोमेंटम का मैग्नीट्यूड फाइनल मोमेंटम के बराबर हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा? क्यों? क्योंकि भाई कट टकराए कट लौटा, परफेक्टली रिफ्लेक्टिंग है, टकराने के बाद वैसा ही लौट रहा है, है कि नहीं? दूसरा कैसा होगा? Perfectly absorbing surface. Perfectly absorbing surface कैसे होंगे? तुमने लाइट डाली, कुछ कैसे ली, मट्टी गीली सी थी, तुमने फेंक के मारी, चिपक गई, परफेक्टली एब्जॉर्बिंग हो गया। परफेक्टली रिफ्लेक्टिंग कैसे हो गया? चाइना वाली वो बोला थी टक टक, ठीक ऐसे ही। तो यहां पर इनिशियल मोमेंटम तो होगा पर फाइनल मोमेंटम जीरो होगा। सही है गलत? अब दूसरा आ जाए, तीसरा केस पार्शियली एब्जॉर्बिंग, या फिर मैं कह दूं पार्शियली रिफ्लेक्टिंग। तो इसमें दी जाती है एब्जॉर्प्टिव पावर। एब्जॉर्प्टिव पावर क्या होती है? पावर जो इंसिडेंट हुई और पावर जो एमिट हुई, ठीक है। तो मान लो तुमने इस पे पावर, इस पे डाली 50 जूल एनर्जी और 25 जूल ये खा गया, 25 जूल लौटा दी, तो 50 की 25, तो कितनी हो गई पावर? वन बाई टू। तो इसका मतलब समझ लीजिए आधे तो इसने लौटा दिए, आधे खुद सूत लिए। तो आधे के लिए, आधे फोटॉन्स के लिए ये फॉर्मूला लगेगा, आधे का ये लगेगा। फॉर्मूले कैसे लगते हैं उन्हें मैं समझाता हूं। पहले इन दोनों से ही तीसरा वाला भी समझ आ जाएगा, ठीक। पहले दोनों को समझने की कोशिश करते हैं। परफेक्टली रिफ्लेक्टिंग सरफेस में और परफेक्टली रिफ्लेक्टिंग सरफेस में किस सॉरी परफेक्टली एब्जॉर्बिंग सरफेस में किस प्रकार से फोटोन टपक जब टकराता है तो फोर्स क्या लगाता है, प्रेशर क्या लगाता है, ये मैकेनिज्म भी आपको एक बार समझ आ जाए तो फिर न्यूमेरिकल्स आपसे आराम से बनने लगेंगे। फिर हम आराम से आपका photoelectric effect वाला एक्सपेरिमेंट भी समझा देंगे आपको।
जैसे मान लो पहला मैंने आपके सामने ले लिया है परफेक्टली रिफ्लेक्टिंग, ठीक है। तो मान लो फोटोन इस पे गिर रहे हैं, ठीक है, इंटेंसिटी आई है, इसका सरफेस का एरिया ए है, कितना है बच्चों ए, तो इस पे गिरने वाली पावर होगी आई ए, एनर्जी होगी पर सेकंड आई ए ही होगी कि नहीं होगी, ठीक है। अब क्या करा मैंने इस पे, तो नंबर ऑफ फोटॉन्स कितने गिरे इस पे बच्चों, नंबर ऑफ फोटोन गिरे इस पे I A by H C by lambda, यही तो गिरे, यानी कि टोटल एनर्जी अपॉन एक फोटोन की एनर्जी, ठीक है। अब इतने फोटॉन्स इस पे गिरे, अब एक फोटोन पर ही आप ध्यान दीजिए, मान लो तो जब टकराने गया था तब इसके पास क्या मोमेंटम था, एच बाई लेमडा, और किधर, नीचे की ओर, ठीक है। टकरा के वापस लौटा और परफेक्टली रिफ्लेक्टिंग है तो अभी भी एच बाई लेमडा ही रहा होगा, और किधर रहा होगा, ऊपर की ओर, यानी पहले वाला नेगेटिव और शुरू वाला पॉजिटिव, ऐसा पॉजिटिव। तो भाई साहब चेंज इन मोमेंटम क्या रहा, फाइनल यानी एच बाई लेमडा और माइनस इनिशियल यानी माइनस एच बाई लेमडा, ये सही समझ आ रही, ठीक है। तो कितना टोटल चेंज इन मोमेंटम हो गया, टू एच बाई लेमडा हो गया कि नहीं। अच्छा, अब सब ऐसे ही गिर रहे हैं मौके पर, तो अब है कितने एन, तो टोटल चेंज इन मोमेंटम कितना करा यहां सरफेस ने, जितना मोमेंटम का चेंज इस सरफेस ने करा उतना ही तो फोर्स लगाया होगा इसने, हाँ बिल्कुल सर, ठीक है। तो इसने कितना चेंज इन मोमेंटम किया है, वो किया है टू एच बाई लेमडा गुणा total change I A lambda by H C. सोचो एच से एच, लेमडा से लेमडा काट दूं तो टोटल मोमेंटम का चेंज क्या हो गया, क्योंकि डायरेक्शन सेम है इसीलिए सीधे सीधे गुणा कर दिया या सीधे सीधे जोड़ दिया है, डायरेक्शन अलग होती तो नहीं ऐसा कर पाते। आपको मालूम है सब सब ऐसे ही टकरा रहे हैं, कुछ ऐसा, ऐसे, कुछ ऐसे टकराए, कुछ ऐसे टकराए, ना ना खेलना है मतलब ऐसा नहीं हो रहा। तो फिर कितना होगा, टू आई ए बाई सी, ये इस प्रकार का मोमेंटम में चेंज होगा, या फिर मैं कह सकता हूं इस पे सरफेस ने इतना फोर्स लगाया होगा तो इनने भी सरफेस पर इतना ही फोर्स लगाया होगा, ठीक है। तो ये हो गया फोर्स किस पे है, परफेक्टली रिफ्लेक्टिंग सरफेस पे। कभी कभी प्रेशर भी पूछा जाता है, तो प्रेशर क्या होगा, फोर्स अपॉन एरिया। तो प्रेशर भी हम निकाल सकते हैं, एरिया से भाग दे देंगे, क्या कर देंगे, भाग दे देंगे, तो प्रेशर हो जाएगा टू आई बाई सी, ठीक है। तो इसका मतलब ये इस पे इतना दबाव पैदा कर रहे हैं फोटॉन्स, इसका मतलब लाइट मेरे मुंह पे या इस पे भी गिर रही है तो वो इतना दबाव पैदा कर रही है, ठीक है, दबाव पैदा कर रही है, एनर्जी का लॉस कर रही है। ऐसा आप लाइट में बैठे रहे तो कुछ समय बाद पसीना निकल आता है कि नहीं। अभी तो थोड़े सर्दी का मौसम है, गर्मियों में जो मैंने video बनाई थी तो मैं तल हो जाता था एकदम पसीने से, क्यों? क्योंकि ये लाइट सारी फोटोन मेरे मुंह पर टकरा टकरा रहे हैं, तो यहाँ पर एनर्जी बर्बाद कर रहे हैं, ठीक है। तो ये हो गया आपका फोर्स किस पे, परफेक्टली रिफ्लेक्टिंग सरफेस पे। सोचो परफेक्टली एब्जॉर्बिंग सरफेस हो तो क्या होता, वही आई इंटेंसिटी की पावर ए एरिया पर गिर रही है, तो टोटल पावर गिरती आई ए या टोटल एनर्जी आती आई ए पर सेकेंड में। ठीक है, अब सोचो पहले इनिशियल मोमेंटम होता एच बाई लेमड़ा माइनस का, फाइनल मोमेंटम होता जीरो, तो चेंज इन मोमेंटम क्या होता? Zero minus minus H by lambda, यानी एच बाई लेमड़ा ही होता। तो टोटल फोर्स क्या होता? एच बाई लेमड़ा, एक न्यूट्रॉन, एक, एक फोटोन पे, सॉरी। तो टोटल फोर्स क्या होता? टोटल फोटॉन्स कितने हैं? I A lambda, I A lambda by H C, total photons यही तो है। तो टोटल फोर्स कितना होता? एफ टोटल की वैल्यू लिखते हम एच बाई लेमड़ा गुणा नंबर ऑफ फोटॉन्स, और नंबर ऑफ फोटॉन्स हैं I A lambda by H C, H से एच लेमड़ा से लेमड़ा काट देंगे, यानी टोटल फोर्स लग रहा होगा आई ए बाई सी, और टोटल प्रेशर क्या होगा फिर आई बाई सी। अब आ जाए परफेक्टली रिफ्लेक्टिंग और परफेक्टली एब्जॉर्बिंग, तो फिर जितने रिफ्लेक्ट हुए उनके लिए I A by two I by C, और जितने रिफ्लेक्ट हुए उनके लिए आई बाई सी। जैसे मैंने आपसे कहा कि मान लो एब्जॉर्प्टिव पावर आपकी दे रखी है पचास, कितनी दे रखी है वो सॉरी वो जीरो पॉइंट फाइव, वो जीरो से लेके वन के बीच ही होगी, रेशियो ही तो है वो। तो मतलब आधे खींच लिए और आधे लौट गए, तो जहां लौट गए होंगे उन आधों के लिए ये फोर्स है, जो खींच गए उनके लिए ये फोर्स है। तो इस प्रकार से फोर्स प्रेशर आप देख सकते हैं फोटॉन्स जब किसी भी मेटेलिक सरफेस पर गिराए जाते हैं। अब जब मेटेलिक सरफेस पर फोटॉन्स गिराए जाते हैं, वही कहानी शुरुआत करते हैं। तो जब मेटेलिक सरफेस पर फोटॉन्स गिरते हैं यानी कि लाइट गिरती है तो इलेक्ट्रॉन्स निकलते हैं, इसे इलेक्ट्रॉन एमिशन कहा जाता है। कहानी लिखाऊंगा, कुछ भी लैंग्वेज वैंग्वेज नहीं लिखा रहा हूं, उसके लिए किताबें भरी पड़ी हैं, नोट का डिस्क्रिप्शन में दे रखे हैं, नोट्स लिख सकते हैं, टाइम बर्बाद नहीं करते, काम की बातें करते सीधे सीधे। जब भी किसी भी सरफेस पर फोटॉन्स गिराए जाएं तो वहां से क्या निकलते हैं बच्चों, इलेक्ट्रॉन निकलते हैं, तो इसे इलेक्ट्रॉन एमिशन कहा जाता है। एक्चुअली किसी भी सरफेस पर इलेक्ट्रॉन एमिशन तीन प्रकार से हो सकता है। पहला जिस प्रकार को कहते हैं उसे कहते हैं थर्मोइनिक एमिशन, यानी कि जैसे ही सरफेस को गर्म करा जाए, गर्म करने के कारण फोटॉन्स यानी कि सरफेस के एटम्स को एनर्जी मिलती है और इलेक्ट्रॉन्स को एनर्जी मिलती है, इसके कारण वो बाहर निकल आते हैं। तो the process by which electrons can emit out due to the heating of an electron surface is called thermionic emission. इस प्रकार से हम इसको पहले वाला जो एमिशन है इलेक्ट्रॉन का उसे हम ऐसे पढ़ते हैं। दूसरा एमिशन है field emission. When an electromagnetic field is exerted on a metallic surface then the electron emit out from that surface is called field emission. यानी कि जब किसी भी मेटेलिक सरफेस पर फील्ड एग्जर्ट किया जाए तब उसमें से इलेक्ट्रॉन निकलने लगे और उस प्रक्रिया को क्या कहा जाता है, उसे कहा जाता है field emission. And the third one is when the photons is incident, या और मैं कह सकता हूं कि when light particles, When light is incident on a metallic surface, then the emission of electron from this process is called फोटो इलेक्ट्रिक एमिशन या फिर फोटॉन्स के गिरने के कारण जो इलेक्ट्रॉन का निकलना है उस प्रकार के एमिशन को फोटो इलेक्ट्रिक एमिशन कहते हैं। इसी को हमें पढ़ना है आगे। तो इसके बारे में पहला ऑब्जर्वेशन हर्ट्ज के द्वारा 1881 में किया गया। ठीक है, कहानी को ज्यादा बस इतनी में ही बताते जा रहे हैं, ध्यान से सुनते चलिएगा। पहला कहलाता है हर्ट्ज ऑब्जर्वेशन। उनका ही नाम किताब में सबसे पहले इसलिए पढ़ा जाता है क्योंकि ये ऑब्जर्वेशन सबसे पहले उनके द्वारा ही किया गया है। तो पहली बात हो गई हर्ट्ज ऑब्जर्वेशन 1881 में हर्ट्ज के द्वारा किया गया। उन्होंने कहा, क्या करा, उन्होंने जैसे ही किसी भी मेटेलिक सरफेस पर देखा कि लाइट जैसे ही डाली जाती है वहां से कुछ ना कुछ निकल रहा है। उस समय पर इलेक्ट्रॉन की खोज नहीं हुई थी, इलेक्ट्रॉन की खोज जे जे थॉम्सन के द्वारा 1891 में की करी गई थी। तब यह मालूम पड़ा है कि वहां से इलेक्ट्रॉन ही निकल रहा है। तब तक लोग मानते हैं कि वहां से कौन निकल रहा है, कोई ना कोई चार्ज पार्टिकल वहां से निकल रहा है। ठीक, चलो इसके बाद अगले जो है वो आएंगे लेनार्ड एंड हॉलबर्ग के बारे में ऑब्जर्वेशन आ रहे हैं। लेनार्ड और हॉलबर्ग ने क्या कहा था उसको समझिए। लेनार्ड और हॉलबर्ग ने द्वारा कहा गया था कि when the light, light is incident on a metallic surface और the photon is incident on a metallic surface, then the emission of electron takes place. This types of emission is called photoelectric emission. Now, Lenard and Holberg took three types of metallic plate. One is negatively charged, one is positively charged, and third one is neutral. When he took positively charged plate, it will become more positively charged when photon is incident on it. When he, uh, took a negatively charged plate, it will become positively charged plate when, uh, the photon is incident on it. When we, he take a neutral plate, it will also become the positively charged plate. It means that every time electrons emit out from the surface, or we can say that every time charge particles emit out from the surface. Negative charge always emits from the surface. This means that, uh, negative charge emission takes place when photon is incident. अब इसको हिंदी में सुनिए, शुद्ध भाषा में, अंग्रेजी में कुछ पढ़ाने से मुझे कुछ भी नहीं होने वाला। सुनिए क्या कहा गया है, लेनार्ड और हॉलबर्ग ऑब्जर्वेशन क्या है, हर्ट्ज के ऑब्जर्वेशन क्या है, शुद्ध देसी तरीके में बता रहा हूं, इसमें टेंशन मत लीजिएगा, ये ऐसे ही मैंने स्टाइल मारने बोल दिया कि भाई साहब अंग्रेजी आती। तो पहला हर्ट्ज ऑब्जर्वेशन तो समझ गया क्योंकि हर्ट्ज ने ही सबसे पहले देखा कि जैसे ही लाइट या फोटॉन्स मेटेलिक सरफेस पर गिराए जाते हैं वहां से इलेक्ट्रॉन बाहर निकलते हैं। ठीक, चलिए उसके बाद क्या हुआ उसको समझते हैं। पर ये सब कहानी हर बार नहीं हो रही, ये तभी हो रही है, इलेक्ट्रॉन लाइट डालने पे तभी निकल रहे हैं जब, अ, फोटोन में जो लाइट गिर रही है उसमें क्षमता हो। क्या हो? क्षमता हो इलेक्ट्रॉन निकाल पाने की। अब इस बात को ना एक देसी भाषा में समझाता हूं, सुनिएगा ध्यान से। मान लो कि जो दीवार है और इस पे से जो सीमेंट चिपका हुआ, अभी नया नया प्लास्टर हुआ, सीमेंट लगा हुआ है। तुमने क्या करा, चार प्रकार की चीजें लाए, मिट्टी के डेल ले आए, ठीक है, लोहे के बोल्ट ले आए, गिट्टियां ले आए छोटी छोटी सड़क की, और आप ले आए हैं ईंट के छोटे छोटे हिस्से टुकड़े। आपने क्या करा, पहले मिट्टी का डेल मारा इस दीवार में, पड़ुक फूट गया और यहां दूर से जल गई, कुछ भी नहीं हुआ। फिर तेने क्या करा, लिया ईंट दब मारी, ने कहा कुछ ना कुछ, ने कहा सीमेंट झरना शुरू हो गया। फिर तेने क्या लिया कि पत्थर लिया और गिट्टी ली और ऐसे मारी इसमें से, तो इलेक्ट्रॉन खड़क यहां से सीमेंट जो है थोड़ा सा छूट गया। तेने लिया लोहे का बोल्ट, ये डरा है सीमेंट। तो क्या अगली बार जब सीमेंट छूटा है लोहे के बोल्ट से, तो वो कैसे छूटा है? एकदम से तेजी के साथ बाहर निकला है, है कि नहीं? तो इसका मतलब कुछ ना कुछ क्षमता होगी तुम्हारे द्वारा फेंके गए पार्टिकल में, तो ही यहां से सीमेंट छूट सकता है। अब इसी को फोटो इलेक्ट्रिक एमिशन समझ ले, पूरी कहानी इतनी में समझ आ जाएगी। एल्बर्ट आइंस्टाइन वाइंस्टाइन सब इक्वेशन आ जाएंगे, देख ध्यान से, शुद्ध भाषा। तो अब सुनिएगा, तो जैसे कि मैंने आपको जहां पे लिया मिट्टी, एक बार, एक बार ईंट ली थी, और एक बार पत्थर लिया था, एक बार लोहा लिया था। ये चार प्रकार के टुकड़े आपने उठाए थे। तो देखा गया था कि इसमें से कुछ भी नहीं छूट रहा, इसमें से थोड़ी बहुत सामर्थ्य आई छूटने की, यहां से टूट के अलग गिरा, यहां से उल्ल के बाहर हुआ तेजी के साथ। बिल्कुल वैसे ही जो आप फोटोन गिराते हैं किसी भी सरफेस पर, कौन गिरा रहे हैं? फोटोन। तो आपके पास हल्का फोटोन है, ऐसे मान लो आपके पास फोटोन इस प्रकार से है, violet, indigo, blue, green, yellow, orange और रेड, इसी प्रकार के तो हैं। और इसकी वेवलेंथ इधर 800 नैनोमीटर है और इधर 400 नैनोमीटर है। सोचो किसकी एनर्जी ज्यादा है? इसकी ज्यादा है। ये एनर्जी कितने पे आ रही है? ये 3.1 के समथिंग इलेक्ट्रॉन वोल्ट है, क्योंकि 1240 बट्टे 400, 3.1 समथिंग है। यहां पर मान लो ऐसे आपने ग्रीन और येलो के बीच का कोई प्रकाश ले लिया, इसकी 500 नैनोमीटर वेवलेंथ है, तो यहां पर एनर्जी 2.5 इलेक्ट्रॉन वोल्ट आ रही है, 1240 बट्टे 500। यहां पे आपकी 1.5 के समथिंग आ रही है इलेक्ट्रॉन वोल्ट, ठीक है, 1240 बट्टे 800 पर। तो सोचो अगर इस वाले फोटोन को, लाल कलर के फोटोन को गिराया जाता तो जी बिल्कुल वैसी ही बात हो जाती, मिट्टी का ढेर गिरा दिया तुमने। यहां पे पीले प्रकार के फोटोन का गिराया जाता तो ऐसे बात, बात हो जाती कि भाई साहब तुमने ईंट गिरा दी। अब ऐसे ब्लू, ठीक है, इसको समझ लो ये 450 ऐसे समझ लो, ठीक है, चार प्रकार के ले लिए। तो ऐसे ही मान लो ये वाला गिराया जाता तो इसकी लगभग आपकी पहुंच गई होती एनर्जी 2.8 के समथिंग, तो ये थोड़ा सा निकल के बाहर हो गया होता सीमेंट, बिल्कुल वैसे वैसे ही। अब ऐसे ही अगर आपने ये गिरा दिया तो मान लो लोहे का बोल्ट फेंक के दिया है बॉयलेड को, ठीक है, और प्रकार और दूसरी भाषा में समझाता हूं, अभी आगे धीरे धीरे समझाता जाऊंगा, इसके अलावा इसमें कुछ भी नहीं है, बेसिक्स इतने ही है, इससे पूरा चैप्टर क्लियर हो जाएगा, डोंट वरी अबाउट इट। तो अब क्या होगा कि जैसे ही आप इसको गिरा रहे हैं तो दूर से जर गई, कुछ नहीं निकला वहां से, बिल्कुल भी इलेक्ट्रॉन नहीं निकले, इसमें सरफेस पे एटम है, सरफेस एटम्स के इलेक्ट्रॉन्स हैं, वो नहीं निकले। तो इसका मतलब कुछ ना कुछ क्षमता तो है जिससे इलेक्ट्रॉन निकलना शुरू हो। मान लो कि वो है 500 नैनोमीटर पे जस्ट शुरू हो जाता है निकलना, मान लो सीमेंट जस्ट छूट गया और टपक के गिरा नहीं, तो छूटने की क्षमता कितनी है, कम से कम कितनी एनर्जी देनी पड़ रही है आपको, 2.5 इलेक्ट्रॉन वोल्ट। इसी एनर्जी को वर्क फंक्शन कहा जाता है, इसको फाई से रिप्रेजेंट करते हैं, इसे क्या कहा जाता है, वर्क फंक्शन। वर्क फंक्शन है वह मिनिमम एनर्जी मिनिमम एनर्जी जिसके द्वारा इलेक्ट्रॉन किसी सरफेस से एमिट हो सकता हो, उसे क्या कहते हैं बच्चों? उसे वर्क फंक्शन कहते हैं। जैसे मैंने कहा कि जब मेटल पर डिपेंड कर रहा है, किसी मेटल का अलग है, किसी मेटल का अलग है। सोच ले इस पर तेने बढ़िया वाली पुट्टी करवा दी होती, मान ले उसमें छूट ही नहीं रहा कुछ, और यार कच्ची दीवार होती, लिपि पुती होती है ऐसे मिट्टी गोबर से, तो हाल की हाल छूट जाता है कि नहीं। तो ऐसे ही समझ लो, दीवारें भी अलग अलग प्रकार की हैं, मेटलिक सरफेस भी अलग अलग प्रकार की हैं। तो ऐसे ही किसी भी मेटलिक सरफेस का वर्क फंक्शन कम हो सकता है, किसी का ज्यादा। सोचो जिसका वर्क फंक्शन ज्यादा हुआ, क्या वहां से इलेक्ट्रॉन निकालना कठिन है? हाँ बिल्कुल ठीक है। तो ऐसे ही समझिएगा कि जिसका वर्क फंक्शन ज्यादा, greater is the phi, lesser be the possibility to emit the electron. पर अब जैसे मान लो किसी का वर्क फंक्शन दो इलेक्ट्रॉन वोल्ट है, तो इसका मतलब वहां अगर आप दो इलेक्ट्रॉन वोल्ट की एनर्जी दे रहे हैं तो वहां से इलेक्ट्रॉन निकल सकता है। जरूरी नहीं कि निकल आए। क्यों? दो इलेक्ट्रॉन वोल्ट वर्क फंक्शन का मतलब होता है वहां से निकलने की संभावना सबसे ज्यादा है, मतलब सरफेस पे कुन्ने पे धरा, तुम गए खींच लाए। मान लो दो इलेक्ट्रॉन वाले घर में घुस गया, घेर लिया मैंने, मतलब जैसे वहां फोटोन जो है उसका साइज छोटा है और इलेक्ट्रॉन के बहुत कम मास मानना है हम इसमें, तो घुस गया घर में भीतर, पकड़ के दबा लिया, क्यों गिर रहे हैं भाई साहब, ठीक। अब तो ऐसा हो सकता है, तो ये पॉसिबिलिटी है, इससे ज्यादा एनर्जी हो सकता है, इससे ज्यादा एनर्जी पे भी ना निकले, पचास इलेक्ट्रॉन वोल्ट दे तो ना निकले का हो। क्यों? मान ले न्यूक्लियस से ही टकरा जाए तो न्यूक्लियस तो बहुत डेंस है किसी एटम का, आगे हम पढ़ेंगे बाद में, ठीक है। तो इससे निकल सकता है, ये समझिए आप। वर्क फंक्शन वह वैल्यू होती किसी भी मेटल की, जैसे तुम्हें दे रखे होते हैं वर्क फंक्शन, सारे के सारे मेटल्स के दे रखे होते हैं two point one point nine electron volt के समथिंग, ये वर्क फंक्शन सीजियम का है। ऐसे किताब में चार्ट बना हुआ आता है, जैसे रेजिस्टिविटी दे रखी होती है किताबों में, वैसे ही वर्क फंक्शन भी आपको दे रखा होता है, इसके लिए टेंशन नहीं लेनी आपको, ठीक है। जैसे मान लो मैंने कहा कि आप एक बार रेड कलर की लाइट डाल रहे हैं और एक बार ग्रीन कलर की लाइट डाल रहे हैं और एक बार वॉयलेट कलर की लाइट डाल रहे हैं, और जिसका वर्क फंक्शन है दो इलेक्ट्रॉन वोल्ट, बताओ कौन कौन इलेक्ट्रॉन निकाल सकता है? प्रॉपर ये निकाल लेंगे और ये निकाल सकते हैं, मतलब कितने वाला निकाल सकता है उसे समझिए। तो मुझे मालूम है दो इलेक्ट्रॉन वाले इलेक्ट्रॉन वोल्ट जिसके पास एनर्जी हो वो निकाल सकता है। इस दो इलेक्ट्रॉन वोल्ट के करस्पॉन्डिंग जो वेवलेंथ होगी उसे हम ऐसे कैलकुलेट कर सकते हैं, लैम्बडा इज इक्वल टू बारह सौ चालीस और डिवाइडेड बाई वर्क फंक्शन से डिवाइड कर दो, ये हो गया टू इलेक्ट्रॉन वोल्ट। तो ये वेवलेंथ आ गई 620 नैनोमीटर। मतलब 620 नैनोमीटर वेवलेंथ का कोई भी फोटोन अगर गिराया जाए तो वो इसमें से इलेक्ट्रॉन निकाल सकता है। किसमें से? जिसका वर्क फंक्शन टू इलेक्ट्रॉन वोल्ट है उस मटेरियल में से। अब इससे ये क्यों बताना चाह रहा हूं ये समझिए, इसे एक वेवलेंथ को कहते हैं थ्रेशोल्ड वेवलेंथ।
थ्रेशोल्ड वेवलेंथ समझना बच्चों, थ्रेशोल्ड वेवलेंथ का मतलब क्या होता है? थ्रेशोल्ड वेवलेंथ वह वेवलेंथ है जो इलेक्ट्रॉन निकालने में सक्षम हो। कहां से? वह मटेरियल जिसका वर्क फंक्शन उसके करस्पॉन्डिंग हो वो, ठीक है। तो ये 620 नैनोमीटर की वेवलेंथ अगर इस पे आपने गिराई, मेरी बात ऐसे सुनिए सो साधारण भाषा में, 620 की वेवलेंथ आपने गिराई इस पे, तो यहां से ये एनर्जी कितनी लेके गई, दो इलेक्ट्रॉन वोल्ट, तो फिर इलेक्ट्रॉन वहां से निकल सकता। अब तुमने 620 से 621 करी वेवलेंथ, तो जैसे ही 621 करोगे तो उसके करस्पॉन्डिंग जो एनर्जी हो जाएगी वो दो नहीं रहेगी, दो से कम हो जाएगी। क्यों? क्योंकि आपको मालूम है एनर्जी क्या है, एच सी बाई लेमड़ा, यानी 1240 बट्टे लेमड़ा, तो 1240 बट्टे 621 करो तो ये वैल्यू कितनी हो गई, 1.9 समथिंग, और वहां चाहिए कितनी मिनिमम, दो, तो इसका मतलब ये इलेक्ट्रॉन नहीं निकाल सकता। कुल मिलाकर के कहने का मतलब है 620 से ज्यादा कर दी इस वाले सवाल में तो भाई साहब इलेक्ट्रॉन नहीं निकल सकता। या फिर हम कह दें किसी भी मटेरियल का वर्क फंक्शन अगर फाई है तो वहां से इलेक्ट्रॉन ज्यादा से ज्यादा उस वेवलेंथ तक निकल सकता है जिसे हम कह सकते हैं 1240 बट्टे फाई। फाई इलेक्ट्रॉन वोल्ट में ले लो और वेवलेंथ नैनोमीटर में ही निकल आएगी। ये आप समझ लीजिए, इस लैम्डा नोट को ही थ्रेशोल्ड वेवलेंथ कहा जा सकता है। आप डेफिनेशन के तौर पे भी आप ऐसे याद रख सकते हैं, that maximum wavelength which is able to emit out the electron from the metallic surface is called threshold wavelength, यानी कि वह मैक्सिमम अधिकतम तरंग दैर्ध्य जो इलेक्ट्रॉन निकालने में सक्षम हो, इलेक्ट्रॉन के उत्सर्जन करने में, यानी कि अगर आप वह उससे कम वेवलेंथ का डालोगे तो, तो निकल आएगी, उससे ज्यादा वेवलेंथ कर दी तो नहीं निकलेगा। तो मैक्सिमम वेवलेंथ जिससे इलेक्ट्रॉन निकल सकता हो उसे क्या कहते हैं, थ्रेशोल्ड वेवलेंथ। अब ऐसे ही फ्रीक्वेंसी और होती है जिसे थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी कहा जाता है, उसे और समझ लीजिए। थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी इसी की मदद से हम निकाल सकते हैं। तुम्हें मालूम है कि v बराबर f लैम्डा, और v तो कांस्टेंट है, तो wavelength inversely proportional to frequency, v by f। तो मतलब इसके करस्पॉन्डिंग जो वेवलेंथ की करस्पॉन्डिंग जो फ्रीक्वेंसी आएगी, जैसे कि 620 ten to the power minus nine lambda हो गया इंटू एफ बराबर v, यानी कि three multiply ten to the power eight. इससे जो फ्रीक्वेंसी आएगी वह कहलाएगी थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी। क्यों? क्योंकि उससे तुमने कम फ्रीक्वेंसी रखी। जैसे वेवलेंथ में क्या कहा जा रहा है, उससे ज्यादा वेवलेंथ करी तो एनर्जी घटी। भाई एनर्जी का जो फॉर्मूला है फोटोन की, वो या तो एच सी बाई लेमड़ा है या एच एफ है। यानी कि अगर वेवलेंथ बढ़ाते हो तो एनर्जी घटती है, या फिर फ्रीक्वेंसी बढ़ाते हो तो एनर्जी बढ़ती है। तो जो 620 पर जो फ्रीक्वेंसी रही होगी, 620 वेवलेंथ पर, वही फ्रीक्वेंसी सबसे कम होगी। अब क्या होगा कि अगर तुमने उससे वेवलेंथ जो है ज्यादा करी तो फ्रीक्वेंसी उससे कम होती चली जाएगी, यानी कि वह मिनिमम फ्रीक्वेंसी जो इलेक्ट्रॉन निकालने में सक्षम हो उसे हम थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी के नाम से जानते हैं। तो ये पूरा का पूरा केस है इसमें। मतलब अगर तुम्हें किसी भी मटेरियल में से इलेक्ट्रॉन निकालने हैं तो पक्का तुम्हें उसमें ऐसी फोटोन डालने पड़ेंगे जिनकी वेवलेंथ थ्रेशोल्ड वेवलेंथ से जो है कम हो और फ्रीक्वेंसी थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी से ज्यादा हो। मेरा कहने का ये मतलब है। स्क्रीनशॉट लीजिए। अगला हम आपको टॉपिक बताने जा रहे हैं, बड़ा शानदार है। बोर्ड का ज्यादातर क्वेश्चंस, बोर्ड का मतलब पूरे में बोर्ड में एनसीईआरटी में सब कुछ समझाया ही उसी में है। इसका नाम है लेनार्ड एंड हॉलवर्क ऑब्जर्वेशंस। लेनार्ड और हॉलवर्क ने कुछ ऑब्जर्वेशन करे हैं, ये एक्सपेरिमेंटली photoelectric effect को देखा है, उसी के बारे में आपको बता रहे हैं। उसका पूरा सेटअप बना के बताएंगे किस प्रकार से उन्होंने बनाया होगा, बना तो सकते ही नहीं, पर बोर्ड पे आपको एक रफली डायग्राम बना के दिखाते हैं। स्क्रीनशॉट लीजिए, आगे बात बता रहे हैं। तो लेनार्ड एंड हॉलवर्क ऑब्जर्वेशंस क्या है उन्हें समझने की कोशिश करते हैं। क्या सेटअप बनाया गया है ध्यान से देखिएगा। ऐसे एक वैक्यूम चैम्बर बनाया, सही से बनाए देना, लगना चाहिए कुछ है अच्छा सा है। ऐसे वैक्यूम चैम्बर एक बनाया गया है बच्चों। इधर खिड़की भी सही जगह बनाते हैं, लाइट गिरे दिखाई दे। यहां पे मेटेलिक प्लेट लगा ली, वही वाली, ठीक। यहां से लाइट इस पे गिराई जाती है, ये सोर्स लगा लिया लाइट का, कोई भी सोर्स है। यहां पे क्वार्ट्ज विंडो लगा दी जिससे लाइट पास होके आ पाए, ठीक है। अब क्या किया है, एक सामने प्लेट लगा ली, इसे कलेक्टर प्लेट कहा जाता है, कलेक्टर, वो वाला कलेक्टर नहीं, ये दूसरा है, एकत्रित करने वाला, ठीक है। इसको हिंदी में इसे कहा जाता है एमिटर को उत्सर्जक, ठीक है, और कलेक्टर को कहा जाता है संग्राहक, ठीक। तो ये कलेक्टर प्लेट यहां लगा रखी है और ये इसमें लगा रखे होते हैं क्यूमुलेटर्स, मतलब इनका भी मतलब समझाता हूं आपको अभी, ठीक। ये बैटरी लगा रखी है, एक्सटर्नल सोर्स है ये, ठीक है, बैटरी का बाहर से कोई सोर्स लगा रखा है। ये पोलैरिटी बदलने के लिए, मतलब इसको पॉजिटिव करना हो तो इधर को लटकाना, इसको नेगेटिव करना हो तो इधर लगा दो। तो अभी इधर की तरफ पॉजिटिव पहुंचाया जा रहा है, इधर की तरफ नेगेटिव, और ये ज्वाइंट नहीं है, ये इस बात को डिनोट कर रहा है। ये वैक्यूम है अंदर, वैक्यूम का क्यों करा गया, जिससे कि जो भी इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रॉन निकले वो आसानी से इसमें जाए। ये पूरा का पूरा सेटअप तैयार किया गया है, ठीक है। इसे हम लेनार्ड एंड हॉलवर्क ऑब्जर्वेशन के नाम से जानते हैं। देखा क्या, क्या गया वो समझने की कोशिश कीजिए। पहला केस क्या है, पहला है, देखो इसमें आपको तीन प्रकार के एक्सपेरिमेंट करे गए, तीन प्रकार के ऑब्जर्वेशन है। पहले हम रफली उनको जान लें। पहला ऑब्जर्वेशन है इंटेंसिटी और करंट का, इंटेंसिटी के साथ करंट कैसे बदलता है, ठीक है। दूसरा ऑब्जर्वेशन है frequency, stopping potential and intensity का, करंट का। देखो स्टॉपिंग पोटेंशियल, दूसरे ऑब्जर्वेशन में हम स्टॉपिंग पोटेंशियल पर ज्यादातर फोकस करते हैं, ठीक है। एक पे एक ऑब्जर्वेशन में हम फोकस करते हैं इंटेंसिटी के साथ करंट पर, और एक्सटर्नल सोर्स क्या फर्क डालेगा वो तो देखेंगे ही। दूसरे में हम फोकस करते हैं स्टॉपिंग पोटेंशियल के रोल पर, तीसरे में हम फोकस करते हैं, और इससे पहले तो एक पे तो फोकस हमने कर ही लिया है कि प्लेट पर चार्ज कैसे आता है, चार्ज ऑन प्लेट, ये हमने चीजें देख ली है ना। इनके ग्राफ व्राफ भी देखेंगे, और एक ग्राफ देख रहे होंगे वर्क फंक्शन और काइनेटिक एनर्जी का एल्बर्ट आइंस्टाइन इक्वेशन में, वो भी हम आपको बताएंगे। कुल मिलाकर के ऐसे कुछ ऑब्जर्वेशंस हैं इसमें। चलो एक एक करके इन पर बात करते हैं। पहले क्या देखा गया वो समझिए। पहले ये देखा गया, मान लो हाँ पचास वाट का एक बल्ब ले लिया, सौ वाट का बल्ब ले लिया, पच्चीस वाट का बल्ब ले लिया, ऐसे करके मान लो तीन प्रकार के बल्ब लिए गए और उस पर डाले गए। और पहली बात आपको मैं एक बात बता ही चुका हूं, बल्ब आप वैसा तो ले ही नहीं जिनकी वेवलेंथ थ्रेशोल्ड वेवलेंथ से ज्यादा हो या फ्रीक्वेंसी थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी से कम हो। क्यों? अगर तुमने ऐसा कर लिया तो वहां से इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रॉन कुछ निकला ही नहीं। अब तुमने सफिशिएंट एनर्जी का बल्ब ले रखा है, ये बात तुम्हारी तय है। अब सफिशिएंट एनर्जी का बल्ब ले लिया, फिर काम करते हैं आगे। समझो क्या किया फिर, फिर किया ये है, देखा गया कि जो करंट आ रहा है इसमें, क्योंकि करंट क्यों आया, क्योंकि जैसे ही प्लेट पर इलेक्ट्रॉन गिरे बच्चों, तो इलेक्ट्रॉन गिरे तो इलेक्ट्रॉन इधर दौड़े, इलेक्ट्रॉन इधर दौड़े तो इसमें करंट दौड़ा। ऐसा समझ लो, मान लो यहां पर एक माइक्रो छोटा एमीटर लगा रखा है, मिली एमीटर, और वो करंट मेजर कर रहा है। तो देखा गया कि जैसे इलेक्ट्रॉन इधर दौड़ते हैं तो करंट अपने आप इधर से इधर एक सेट हो गया। ठीक है, अभी इसको कट कर दो, इस कनेक्शन को अभी कट कर दो अभी थोड़ी देर के लिए, क्योंकि अभी इससे कोई लेना देना नहीं, फिर बाद में इससे लेना देना होगा, वो हम बात करेंगे अभी। अभी इसका कोई रोल नहीं, ऐसे समझ लो, ये देख टच नहीं है यहाँ पर ऐसे, या फिर ये कह दो कि अभी टच नहीं, टच करा देंगे अभी, ठीक। तो अभी ऐसे फिर नहीं होगा ये कैसे टच है, तो ऐसे समझ लो यहाँ ये टच है, यहाँ भी टच नहीं है। तो इसमें एक करंट देखा गया, और क्या देखा गया कि जब पच्चीस वाट के सोर्स से लाइट डाली जा रही है तो करंट जो है, फिर तुमने पचास वाट से डाला उसमें करंट ज्यादा आया, फिर सौ वाट डाल लो तो करंट और ज्यादा आ रहा है। ये तो ऑब्वियस रीजन है इस बात की, क्या ऑब्वियस रीजन है उसे समझिएगा। क्योंकि तुम पच्चीस वाट डाल रहे होगे तो नंबर ऑफ फोटोन क्या I A lambda by H C, यानी जितनी इंटेंसिटी ज्यादा, जितनी ही पावर ज्यादा और उतना ही करंट ज्यादा, क्योंकि जितने फोटोन गिरे, मान लो पहले पच्चीस वाट के पच्चीस करोड़ फोटोन गिरे, पच्चीस करोड़ इलेक्ट्रॉन निकल गए। अब तुमने लिया पचास वाट, पचास करोड़ फोटोन गिरे, पचास करोड़ इलेक्ट्रॉन निकल गए। सौ वाट, सौ करोड़ फोटोन, सौ करोड़ इलेक्ट्रॉन्स। भाई जितने ज्यादा इलेक्ट्रॉन उतना ज्यादा करंट, क्योंकि आई इज बराबर क्यू बाई टी, चार्ज जितना उतना ही करंट ज्यादा, ये तो आपको पहले से पता है ना। तो ये हो गया कि करंट, फोटो करंट जो है वो किसके डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, इंटेंसिटी के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है। आईसी मतलब फोटो करंट, ठीक है, करंट और आई ये किसके लिए रिप्रेजेंट कर दिया, इंटेंसिटी के। तो फिर इनके बीच में ग्राफ बना लो, एक तरफ इंटेंसिटी और एक तरफ करंट। कैसा ग्राफ आ जाएगा बच्चों, स्ट्रेट लाइन ग्राफ आ जाएगा, क्योंकि अगर इसको वाई एक्सिस मान रहे हैं इंटेंसिटी को और इसको एक्स एक्सिस मान रहे हैं करंट को, वैसे तो हाँ, ऐसे इसको एक्स या इसको वाई किसी को भी मान लो, कोई फर्क नहीं पड़ने वाला, ठीक। तो फिर इन दोनों के बीच में प्रोपोर्शनलिटी कांस्टेंट मतलब स्ट्रेट लाइन कर्व आ रहा है, ये ध्यान रखिएगा। यानी जितनी ज्यादा इंटेंसिटी उतने ज्यादा नंबर ऑफ फोटॉन्स और उतना ही अधिक करंट, पहला केस। दूसरे केस में क्या देखा बच्चों, दूसरे केस में ये देखते हैं इंटेंसिटी बदलने पर करंट से तुम्हें मालूम पड़ गया कि जितनी ज्यादा इंटेंसिटी उतना करंट। पर अगर मैं बाहर से भी वोल्टेज लगा दूं, इनको भी कनेक्ट कर दूं, इस बैटरी को, कलेक्टर बैटरी को पॉजिटिवली चार्ज कर दूं और एमिटर बैटरी को नेगेटिवली चार्ज कर दूं। ध्यान से सुनिएगा, एमिटर बैटरी जैसे ही नेगेटिवली चार्ज होगी और कलेक्टर बैटरी जैसे ही पॉजिटिवली चार्ज होगी तो इलेक्ट्रॉन यहां से निकल रहे हैं, तो यहां पे अट्रैक्शन क्षमता और बढ़ेगी इस बैटरी पर, क्योंकि पॉजिटिव चार्ज आ गया। अभी कुछ कुछ भी नहीं खींच रहा था, लेकिन जैसे ही पॉजिटिव चार्ज आया इस कलेक्टर बैटरी, कलेक्टर प्लेट पर, सॉरी, जैसे ही कलेक्टर प्लेट पर पॉजिटिव चार्ज आता है, इसके इलेक्ट्रॉन खींचने की क्षमता बढ़ जाती है। और अगर इलेक्ट्रॉन खींचने की क्षमता बढ़ गई तो पहले मान लो ऐसे थाड़ इलेक्ट्रॉन गिर रहे हैं, मरे मरे चलते आ रहे हैं, अब जो यहां और लग गया खींचने वाला, जल्दी जाओ, तो खींच ले गया जल्दी जल्दी। तो एक सिचुएशन इसमें ऑब्जर्व करी गई, उसे मैं समझाता हूं, ध्यान सुनिएगा। पहला वाला केस जो था वो इंटेंसिटी वाला केस था। इंटेंसिटी वाले केस में जितनी अधिक इंटेंसिटी, यानी 50 25 50 100, यानी पावर बदलते जाओ इंटेंसिटी बदलती जाएगी, इंटेंसिटी बदलती गई तो करंट भी बदलता गया। पर एक्सटर्नल वोल्टेज से कुछ असर पड़ रहा है क्या, मेन बात यह है। तो इसका एक ग्राफ बनाते हैं, ग्राफ के द्वारा समझते हैं। ये अप्लाइड वोल्टेज एंड इंटेंसिटी का कर्व है। इधर करंट ले ले रहा हूं मैं, फोटो करंट, और इधर अप्लाइड वोल्टेज ले ले रहा हूं। शुरुआत में वोल्टेज जीरो है, फिर हम वोल्टेज बढ़ा रहे हैं, कलेक्टर बैटरी को पहले पॉजिटिवली चार्ज कर रहे हैं। तो शुरुआत में जब वोल्टेज जीरो थी तब करंट दौड़ रहा था कि नहीं दौड़ रहा था? हाँ बिल्कुल दौड़ रहा था। जब वोल्टेज कुछ भी नहीं लगे थे इस पे, तो जैसे ही इधर फोटोन गिर रहे थे, इलेक्ट्रॉन निकल रहे थे, तो करंट तो दौड़ रहा था भाई साहब। हाँ, तो करंट दौड़ रहा था, करंट जीरो नहीं कुछ था। मैंने कहा मान लो वो करंट की वैल्यू ऐसे कुछ आई एम्पियर है, ऐसे समझने के लिए। अब क्या हुआ, जैसे ही तुमने वोल्टेज बढ़ाए, वोल्टेज बढ़ाने पर होता क्या है समझना। एक्चुअली क्या होता है कि जब 50 करोड़ ऐसे फोटोन गिरेंगे तो 50 करोड़ इलेक्ट्रॉन निकलेंगे, तो इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रॉन बहुत सारे हैं, उन पर नेगेटिव चार्ज है सब पे, तो एक दूसरे को रिपेल भी कर रहे हैं। वे तो कह रहे हैं चल चल तू आगे, पर पीछे वाले एक दूसरे धक्का मार रहे हैं, चल, चल, चल। ऐसा सीन चल रहा है उसमें, समझ रहे हो मेरी बात? बहुत सारे एक साथ इलेक्ट्रॉन्स निकल रहे हैं, एक साथ इलेक्ट्रॉन निकल रहे हैं, तो उनका एक जाम सा बन गया, इसे बैरियर कहा जाता है। अब ये बैरियर बन गया है, अब तुमने वोल्टेज बढ़ाए, इस वाली बैटरी पर वोल्टेज बढ़ाए, हाँ इलेक्ट्रॉन पहुंच तो रहे थे, पर एक बैरियर बनने के कारण जितने पहुंचने चाहिए जिस हिसाब से वैसे नहीं पहुंच रहे थे। पर तुमने क्या किया, इसको पॉजिटिवली चार्ज कर दिया, तो क्या हुआ कि जो जब जाम सा यहाँ लग गया था, करोड़ों इलेक्ट्रॉन यहाँ खड़े हो, इकट्ठे हो गए थे, ये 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 भीड़ सी लग गई थी जो इलेक्ट्रॉन्स की, वो एकदम से छटने लगी। अब छटने लगी तो ये जल्दी जल्दी जाने लगे। अभी कोई इलेक्ट्रॉन जो सबसे तेजी से गया था, मान लो एक फोटोन गिरा, वो इस कोने वाले इलेक्ट्रॉन सरफेस के इलेक्ट्रॉन से टकरा गया, खट निकल आया, वो तो आराम से पहुंच जाता। बेचारा परेशानी किसको हो रही थी, जब क्षमता नहीं थी, लाला ले ने चलो यार, वो जा रहा था लेकर डंडा, ठीक। तो अब ऐसे ही ये मान लीजिए हमारे हरी सिंह बाबा की नहीं, हमारे गाँव के वे चले जा रहे हैं जो लटा, तो ऐसे ही वो, वो वाला इलेक्ट्रॉन जो सबसे कम एनर्जी से जा रहा है, बात उसके बारे में हो रही, तो वो गया, तो अब उसको सहारा मिल गया किसका, इधर से जो वोल्टेज आ रहे हैं उनका, का वो वैसे जो तेज जा रहे हैं वो उसको रौंद दें, ठीक है। पर अब नहीं, अब वे तेजी से खींचे जा रहे हैं। तो सबसे आसानी से कौन पहुंच गया उधर वाली प्लेट पे, जिसके पास सबसे ज्यादा एनर्जी थी, जो सरफेस के कोने पे था, कट टूटा और कट निकल के बाहर, वो सबसे आसानी से जा रहा था। तो फिर धीरे धीरे जो जा पा रहे थे उनको भी सहारा मिल गया, वो सब जाम धीरे धीरे खाली होने लगा। अब खट जैसे ही फोटोन गिरते वैसे ही इलेक्ट्रॉन निकलते हैं। तो क्या होगा कि धीरे धीरे जब जाम खाली हो रहा होगा तो करंट की मात्रा एकदम से बढ़ना शुरू होती है, और बढ़ बढ़ के वो, वो लीनियर नहीं वेरिएशन आता, वो बढ़ती रहती बढ़ती रहती बढ़ती रहती। फिर क्या होता है, कुछ वोल्टेज ज्यादा बढ़ा देने के बाद सारा जाम खाली। अब जितने, अब जाम पूरा खाली, क्योंकि जितने भी वोल्टेज बढ़ गए थे उससे सबको सहारा मिल गया, खट इधर पहुंच रहा है, तो जितने भी फोटोन गिरे खट इलेक्ट्रॉन निकले खट इधर, अब जाम पूरा खाली। तो अब कितना करंट बढ़ेगा, कितना भी नहीं, जितने फोटोन गिर रहे हैं उतना ही। तो फिर इंटेंसिटी बढ़ाने के साथ एक करंट की वैल्यू आई। फिर क्या हुआ, फिर एक बैरियर था उसे अप्लाइड वोल्टेज ने खत्म कर दिया, और उसके बाद करंट का की मैक्सिमम वैल्यू आनी थी वो आ गई। फिर तुम कितने भी वोल्टेज बढ़ाओ, छट फोटोन गिरे खट इलेक्ट्रॉन निकले वो बाहर, क्यों वोल्टेज लगे वो सूत लेते हैं खस के, फिर करंट बढ़ने वाला नहीं। इसके इसीलिए इसका कर्व भी हम ऐसे ही बनाते हैं, पहले वोल्टेज बढ़ाने के साथ करंट बढ़ाते तो हैं, फिर एक बार को आके वो सैचुरेशन वैल्यू आ जाती है, फिर उससे ज्यादा करंट बढ़ता नहीं, चाहे वोल्टेज आप अनंत क्यों ना कर दें, अनंत तो कर नहीं पाएंगे, पर किसी इंटेंसिटी के करस्पॉन्डिंग जो मैक्सिमम करंट आता है उसका कर्व ये होता है वोल्टेज के साथ। अब यहां तक की बात क्लियर है। अब वोल्टेज नेगेटिव में कर दें तो क्या होगा, समझिएगा। नेगेटिव वोल्टेज का क्या मतलब है? नेगेटिव वोल्टेज का मतलब है बच्चों, अब इस पोलैरिटी को बदल दो, मतलब इसको इससे और इसको इससे लगा दो, यानी ये पॉजिटिवली चार्ज हो जाएगी, अब ये नेगेटिवली चार्ज। अब अगर ये नेगेटिवली चार्ज हो गई बाद में, बाद में लिख लेना, बाद में, ध्यान रखने के लिए, ठीक है, नोट्स में साथ ही साथ बनाते चले, रिवाइंड करके पीछे करके भी देखते चले। तो जैसे ही अब इस पे नेगेटिव चार्ज आ गया है बैटरी पर, अब इलेक्ट्रॉन आ रहे हैं तो जी वापस रौंद रहा है, क्योंकि नेगेटिव नेगेटिव को रिपेल करने लगा। तो अब क्या हो रहा होगा, धीरे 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 करंट घट रहा होगा। अब वैसे ही हरी सिंह बाबा जैसे थे, तो जो कहीं लला तू वैसे ही नहीं कर रहा हो तो हम जा रहे हैं घरे, भी गए। अब जो तेजी से लंबरदार बन रहे थे वो अभी जा रहे हैं, नेक आदमी रुकावट देने वाला है। अभी क्या हो रहा है कि अभी ऐसे समझ लो कि वैसे चिल्ला चिल्ला के भगा रहे हैं, तो वे लंबरदार तो कैसे भी नहीं मानेंगे। फिर उनने लट लिए, तो कुछ लोग मान गए, कुछ ज्यादा उद्दंड हैं, बहुत तेजी से आ रहे हैं, वो लट्ठ से मानेंगे कि भाई साहब बंदूक से ही मानेंगे वे। हाँ, तो फिर और वोल्टेज बढ़ाए गए नेगेटिव डायरेक्शन। तो जैसे जैसे वोल्टेज बढ़ाते जा रहे हैं, बढ़ाते जा रहे हैं, तो सोचो पहले थोड़े ही वोल्टेज नेगेटिव डायरेक्शन बढ़ा रहा हूं मतलब, तो थोड़े वोल्टेज बढ़ाए तो करंट घटा, नेगेटिव डायरेक्शन मतलब माइनस में वोल्टेज बढ़ने पर करंट घट रहा है। तो धीरे धीरे माइनस में वोल्टेज बढ़ रहे हैं और करंट घट रहा है, घट रहा है, घट रहा है, घट रहा है। धीरे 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 वोल्टेज बढ़ाते गए, बढ़ाते गए, वह एक स्थिति सब वो आई जब सबसे उद्दंड इलेक्ट्रॉन मतलब सबसे तेजी से जाने वाला इलेक्ट्रॉन भी रुक गया, तब पूरा करंट स्टॉप हो जाएगा। और जितने नेगेटिव वोल्टेज पर यह होता है उसे कहते हैं स्टॉपिंग पोटेंशियल। कौन सा potential? Stopping potential. Stopping potential क्या है? वह वोल्टेज जिसपे करंट की मैक्सिमम वैल्यू थी वो भी खत्म हो गई, मतलब मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी का इलेक्ट्रॉन भी रुक गया, यानी करंट बिल्कुल स्टॉप हो गया, उसे स्टॉपिंग पोटेंशियल कहते हैं। नाम से ही समझ आ रहा है। तो ये इसका कर्व है। और एक्चुअली क्या होता है समझिएगा आप, अगर आपके पास 50 वाट का बल्ब है, अब वही बात फिर से आ गई, violet, indigo, blue, green, yellow, orange, red, इतने कलर थे भाई। मान लो ऑरेंज और रेड तो निकाल ही नहीं पा रहे थे इलेक्ट्रॉन, हटाओ उनको, उनकी वेवलेंथ थी थ्रेशोल्ड वेवलेंथ से ज्यादा है। येलो पे आ गए, इलेक्ट्रॉन निकाल लिया, ये 50 वाट का लिया एक बार, एक बार आपने इंडिगो 50 वाट का लिया, तो आप खुद ही समझ गए होंगे इसकी वेवलेंथ ऐसे 500 है तो इसकी 400 है, ठीक है, ऐसे कुछ समझ लो। तो इसकी एनर्जी कम होगी, इसकी एनर्जी ज्यादा होगी। तो अब अगर 50 वाट का ये भी और 50 वाट का ये भी है, तो नंबर ऑफ फोटॉन्स तो लगभग इससे भी उतने निकल रहे होंगे, इससे भी उतने ही निकल रहे होंगे, ठीक। पर क्या है कि हाँ थोड़ा बहुत अंतर होगा नंबर ऑफ फोटॉन्स में, क्योंकि वेवलेंथ पे भी डिपेंड कर रहा है, पर वेवलेंथ पे इतना डिपेंड नहीं कर रहा जितना पावर पर डिपेंड कर रहा है। पावर देखो वाट में चल रही है और वेवलेंथ नैनोमीटर में है, इसकी वैल्यू इतनी ज्यादा नहीं बदलती, ठीक। बदलता तो क्या ज्यादा बदलता है, जे आई ए पावर, देखो ये जूल में है और इलेक्ट्रॉन जे, जे एनर्जी इलेक्ट्रॉन वोल्ट में आ रही है, और आपको मालूम है एक इलेक्ट्रॉन वोल्ट में 1.6 point six into ten to the power minus nineteen joule होते हैं, और दो इलेक्ट्रॉन वोल्ट में और ढाई इलेक्ट्रॉन वोल्ट में कोई ज्यादा एनर्जी में अंतर नहीं आता, पर पावर से बहुत अंतर आ जाता है। इसका मतलब ऐसा समझ लो कि 50 वाट में जितने फोटॉन्स, 50 करोड़ फोटोन, तो 50 वाट इंडिगो में भी आप ऐसे समझ लीजिए उनचास करोड़ फोटोन ऐसे समझ लीजिए, तो लगभग बराबर है, कोई ज्यादा अंतर नहीं, ठीक है। तो 50 करोड़ फोटोन गिर रहे हैं तो 50 करोड़ इलेक्ट्रॉन निकल रहे हैं। तुम चाहे येलो ले लो चाहे इंडिगो ले लो, तो इसी का मतलब जब 50 करोड़ निकल रहे हैं तो आप अगर वोल्टेज बढ़ा दें पॉजिटिव में, चाहे लाल कलर हो चाहे वो जे, चाहे इंडिगो हो चाहे येलो हो, तो वोल्टेज बढ़ा दें तो करंट की वैल्यू तो लगभग ऐसी मिलेगी, सेचुरेशन पॉइंट तो एक ही स्टेट पे आएगा।
ठीक है, पर आप एक बात समझ सकते हैं किसमें जल्दी आएगा किसमें कम आएगा, ये आप अभी पीछे बात पीछे से समझाता हूं स्टॉपिंग पोटेंशियल से। पर एक एक बात सोचिए, 50 करोड़ एक बार आप इंडिगो के फोटॉन्स डालना है, 50 करोड़ एक बार आप येलो के फोटोन डालना है, तो 50 करोड़ किसके फोटॉन्स ज्यादा असर के दिखाएंगे? इंडिगो वाले जो 50 करोड़ फोटोन गिर रहे होंगे वो तेजी से गिर रहे होंगे, खड़ाक तेजी से इलेक्ट्रॉन निकल रहे होंगे उससे। और अगर तेजी से इलेक्ट्रॉन निकल रहे होंगे तो उनको ही रोकना कठिन है, येलो वालों को रोकना सरल है। तो सोचो खुद ही, स्टॉपिंग पोटेंशियल किसके लिए ज्यादा किसके लिए कम होगा? स्टॉपिंग पोटेंशियल ज्यादा होगा इंडिगो वालों के लिए और कम होगा येलो वालों के लिए। तो करंट की वैल्यू तो एक ही आती है, पर यह बात ध्यान रखिएगा कि अगर मैं कह दूं ये स्टॉपिंग पोटेंशियल दो हैं, एक माइनस वी वन है और एक माइनस वी टू है, तो बताइए माइनस वी टू किसका होना चाहिए? इंडिगो वालों का। किनका होना चाहिए? इंडिगो। और माइनस वी वन और माइनस वी टू येलो वालों का, क्योंकि इन इनके इलेक्ट्रॉन धीमे धीमे निकल के आ रहे हैं, तो इसकी फ्रीक्वेंसी मान लो एफ वन है और इसकी फ्रीक्वेंसी मान लो एफ टू है, तो किसकी फ्रीक्वेंसी ज्यादा होगी? एफ वन वाली। और मान लो इसकी वेवलेंथ लैम्डा वन है और इसकी वेवलेंथ लैम्डा टू है, तो किसकी वेवलेंथ ज्यादा होगी? फ्रीक्वेंसी के उल्टे। तो मैं कह दूंगा F one is greater than F two and lambda one is less than lambda two, ठीक है, और V one is greater than V two. ये सब डिपेंड कर रहा है बच्चों कलर पर, यानी कि वेवलेंथ पर। तो बताओ दो एक्सपेरिमेंट समझ आए हैं आपको। पहली बात, इंटेंसिटी ज्यादा, नंबर ऑफ फोटॉन्स ज्यादा, करंट ज्यादा। दूसरा किसका असर है? दूसरा असर है अप्लाइड वोल्टेज का। कितने आप अप्लाइड वोल्टेज कर रहे हैं, कितने वोल्टेज लगा रहे हैं, उससे क्या असर पड़ रहा है? उससे असर पड़ रहा है ये कि जाम कितनी जल्दी जल्दी खल गया, जाम कितनी जल्दी खाली हुआ, तो थोड़ी देर बाद सैचुरेशन वैल्यू आ गई, करंट दोनों केसेस में बराबर ही हो गया है, बाद में जाके बराबर ही हो गया देखो। पर फिर किसमें फर्क पड़ा है? स्टॉपिंग पोटेंशियल, यानी कि करंट को रोकने में। करंट किसका आसानी से रुक सकता है? जिसका धीमे धीमे चल रहा हो। धीमे धीमे किसका चलेगा? जिसकी एनर्जी कम हो, यानी कि येलो का। और वो इंडिगो में किसका किसका स्टॉपिंग पोटेंशियल ज्यादा होना चाहिए? आप इसमें से कलर देख के मुझे बता दो, मैं कहूं ग्रीन में और वॉयलेट में किसका स्टॉपिंग पोटेंशियल ज्यादा होगा? कमेंट सेक्शन बता दीजिए जल्दी। बिल्कुल, किसका? वॉयलेट का। ठीक है, इसको रोकने के लिए ज्यादा कष्ट करना पड़ेगा और इसको रोकने के लिए कम कष्ट करना पड़ेगा। अगले एक्सपेरिमेंट पे आ रहा हूं, इसका शानदार स्क्रीनशॉट लीजिए, नोट करते जाइए। आपके एग्जाम्स की डेट भी आ गई है, ज़्यादा परेशान होने की आवश्यकता नहीं है। प्रॉपर 20 मई को आपको एग्जाम है। ज़्यादा शेड्यूल, जो भी शेड्यूल है एग्जाम का, तुम्हारे फिजिक्स का कैसा कैसा पेपर आना है उसका भी हमने पहले भी एक video बनाया हुआ है, इसकी लिंक यहाँ डिस्क्रिप्शन में दे देंगे आपको। पूरी तैयारी के साथ बैठे, सारे के सारे चैप्टर्स मैं कवर करा दूंगा। मैंने शुरू के दो वीडियोस One Shot कंप्लीट कर दी है, तीसरा भी ये कंप्लीट हो ही गया है आपका। अगर आप लोगों का ऐसे ही प्यार मिलता रहा तो हम पूरा काम अपना करते रहेंगे, ठीक है, और आपकी तैयारी भी शानदार रहेगी। और जितना मैं कराते जा रहा हूं प्रॉपर मैंने पिछले बार जो भी बच्चों को ऑफलाइन क्लासेस में भी कराया है, अच्छा स्कोर उन्होंने किया है। कुछ तो पिछली साल तो कोरोना के चक्कर में ऐसा नहीं हुआ, पर आप चिंता मत कीजिए, प्रॉपर इसके ज़्यादा कुछ भी तुमसे कोई नहीं पूछ सकता, काम करते चलिए बस। चलिए आगे बढ़ते हैं, स्क्रीनशॉट लीजिए। अब इसमें बच्चों अगली बात समझते हैं। एक बात तो आप समझ गए कि इंटेंसिटी अलग अलग हो, कलर, अब देखो इंटेंसिटी अलग अलग हो तो क्या हो जाता है, तो क्या हो जाता है, करंट की वैल्यूज बदल जाती हैं। कलर इंटेंसिटी सेम रखो, फ्रीक्वेंसी अलग अलग कर दो, मतलब कलर अलग अलग कर दो, तो स्टॉपिंग पोटेंशियल की वैल्यू बदल जाती है। इसके अलावा मैं अगला वाला केस ऐसा ले ले रहा हूं जिसमें मान लो कलर सेम रख रहा हूं, इंटेंसिटी अलग अलग कर देता हूं, तो करंट को देखते हैं। जैसे मान लीजिए आपने येलो कलर ले लिया, इसकी वेवलेंथ और फ्रीक्वेंसी सफिशियंट है इलेक्ट्रॉन निकालने के लिए, मान सौ पाँच सौ नैनोमीटर है, और तो मतलब ऐसे समझ लीजिए 2.5 इलेक्ट्रॉन वोल्ट इसकी एनर्जी है, ठीक है, 500 नैनोमीटर वेवलेंथ है, और वर्क फंक्शन आपका जो है 2 इलेक्ट्रॉन वोल्ट है, यानी कि सफिशियंट तो है। अगर मैं इसके 500 नैनोमीटर वाली वेवलेंथ के पहले ऐसे बल्ब लूं, 50 वाट, 100 वाट, 200 वाट, कहां ले रहा हूं ये सोर्स में, अब मैं कैसे होते नहीं बल्ब समझाने के लिए मैं कह रहा हूं बस आपसे, ये नहीं कि तुम जाके लट्टू लगा दो एक्सपेरिमेंट होने लगे, नहीं। पहली बात तो एक ही वेवलेंथ ले रहे हैं तो मोनोक्रोमेटिक लाइट हुई, और मोनोक्रोमेटिक में पिछले wave optics में आपको समझा चुका हूं। तो 50 100 वाट और 200 वाट का क्या मतलब है ना, मतलब नंबर ऑफ फोटॉन्स अलग कर सकते हैं, इंटेंसिटी अलग कर सकते हैं, इसका ये मतलब है, ठीक। तो फिर क्या किया मैंने, अब की बार फिर से मैं आपको कर्व के द्वारा ही समझाता हूं। मान लो इधर की तरफ अप्लाइड वोल्टेज और इधर की तरफ करंट। एक बार आपने कितना कितने वोल्टेज ले रखे, अभी आपके पास जीरो वोल्टेज है मान लो, और तुमने 50 वाट का बल्ब लिया है, तो आपको ओबियसली बात मालूम है कि करंट शुरुआत में कुछ होगा। फिर क्या करोगे तुम, फिर वोल्टेज बढ़ाओगे तो धीरे धीरे जाम घटेगा, और जाम घटने के बाद करंट बढ़ता जाएगा और एक मैक्सिमम वैल्यू अटेन करेगा। ये पिछली बार बात की कहानी है, और सेचुरेशन वैल्यू आ जाएगी, मान लो वो ये आ गई। फिर क्या करोगे आप, फिर नेगेटिव डायरेक्शन में वोल्टेज बढ़ाओगे, मतलब पोलैरिटी बदलोगे। पोलैरिटी बदलने के कारण कुछ समय बाद करंट रुक जाएगा और रुक रुक कर रुक रुक कर रुक रुक के मिनिमम हो जाएगा और minus V naught, that is the stopping potential. ये कर्व था। मान लो इस समय इंटेंसिटी I one थी 50 वाट। अब अगर सोचो तुमने अब 100 वाट का बल्ब लिया, तो शुरुआत में जब 50 वाट का बल्ब लिया तो 50 करोड़ फोटोन गिरे, 50 करोड़ इलेक्ट्रॉन निकले, तो जो करंट था, अब 100 वाट का बल्ब ले लोगे तो उससे दुगना करंट होगा कि नहीं होगा? हाँ बिल्कुल सर। तो मान लो कि अभी ये 50 वाट पे यहां करंट है, 100 वाट पे यहां करंट है। फिर क्या होगा, फिर तुमने बाहर वोल्टेज बढ़ाई तो यहां पे भी जाम खाली हुआ, जाम खाली होगा क्योंकि 100 करोड़ का जाम बहुत बड़ा होता है। अब 100 करोड़ इलेक्ट्रॉन निकले, जाम खाली हो रहा है, जाम खाली हो रहा है, खाली हो गया, सारे के सारे इलेक्ट्रॉन वहां पहुंचे, तो करंट की भी सैचुरेशन वैल्यू आई, मैक्सिमम हुई, ऐसे करके ये भी हो गई। इसके करस्पॉन्डिंग आप इंटेंसिटी आई टू मान लीजिए, ठीक। अब क्या किया तुमने, पोलैरिटी बदली, नेगेटिव डायरेक्शन ली। क्या किया, पोलैरिटी बदली, नेगेटिव डायरेक्शन ली। जैसे ही आप नेगेटिव डायरेक्शन लेते हैं समझना ध्यान से, तुमने जैसे ही नेगेटिव डायरेक्शन ली, क्या होगा कि जो पहले इलेक्ट्रॉन्स आ रहे थे, पहले जो फोटॉन्स आ रहे थे, अब वो मान लो 50 करोड़ आ रहे थे, पर उनके जो निकल रही है एनर्जी, जिस एनर्जी से वो निकल रहे हैं वो बराबर है अभी भी, क्योंकि 100 करोड़ आएंगे तो संख्या ही तो ज्यादा हो जाएगी, निकल तो उतनी स्पीड से रहे होंगे अभी, क्योंकि पहले थोड़ी जगह में 50 करोड़ ऐसे गिर रहे थे, 50 करोड़ गिरे, 50 करोड़ वहां से इलेक्ट्रॉन निकल आए, पर निकल उतनी स्पीड रहे हैं क्योंकि फोटोन की स्पीड भी तो वही है। अब ऐसा समझो, मैंने इसको दूसरे तरीके से भी आपको समझाया था, जैसे मान लीजिए कि यहां पर इंटेंसिटी बढ़ाने से क्या बढ़ जाते हैं, नंबर ऑफ फोटॉन्स, ठीक। और दूसरी बात कि इंटेंसिटी की मात्रा सफिशिएंट ना हो तो इलेक्ट्रॉन निकलेंगे ही नहीं। इसको देसी भाषा में समझाते हैं शुद्ध। देखिए मान लो इस पे ऐसे मिट्टी छुपक गई है खूब सारी, ठीक, तुमने क्या किया, धीरे धीरे बाल्टियों से ऐसे पानी लुढ़का रहे हो, तो जब बिल्कुल भी मिट्टी नहीं छूट रही, तुमने क्या किया, थोड़ी सी एक सिरिंज जो आती भैंस वाली, बोले क्या दुनिया भर की मिट्टी छूट गई। देख अब इसको क्यों ऐसा समझा रहा हूं मैं। पहले जब तुम दुनिया भर की मात्रा में पानी लुढ़का रहे थे, इसका मतलब कि तुम इंटेंसिटी कितनी भी बढ़ा लो, पर अगर आपके पास एनर्जी सफिशिएंट नहीं है, मतलब तुम्हारा जो पार्टिकल है वो तेजी से नहीं जा रहा है, एनर्जी उसके पास ज्यादा नहीं है, अगर एनर्जी उसके पास ज्यादा नहीं है तो करंट भी ज्यादा नहीं बन सकता, ठीक है, करंट बिल्कुल ही नहीं बनेगा, मतलब इलेक्ट्रॉन निकलेंगे ही नहीं, वर्क फंक्शन सफिशिएंट नहीं, ज्यादा एनर्जी सफिशिएंट नहीं होगी, वर्क फंक्शन जितनी नहीं होगी तो इलेक्ट्रॉन निकलने की संभावना नहीं है। फिर अगर आप एक बार इसमें सिरिंज लगाई तो चल लेकर आए फोटॉन्स, तो तेजी से उतनी तेजी से तो निकलेंगे। अब तुमने चार सिरिंज लगा दी तो उतनी तेजी से चार जगहों से इलेक्ट्रॉन निकलना शुरू, तेजी वही रही, संख्या बढ़ गई बस। समझ आई मेरी बात कि नहीं आई? तो इसका मतलब अगर आपने इंटेंसिटी बदल ली है तो क्या बदल गया, नंबर ऑफ फोटॉन्स बदल गए, उससे नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स बदल गए। मतलब यह नहीं बदल गया कि वो कितनी तेजी से निकल रहे हैं, यह डिपेंड कर रहा है तुम कितनी तेजी से मार रहे हो, ठीक। तो फिर तेजी वही है, तो तेजी से अगर उतनी से निकलना है, तुमने वोल्टेज उल्टे कर दिए तो रोक भी उतनी ही वोल्टेज से लेंगे हम। भाई जब तेजी से आ रहे थे बहुत, उनको तुमने रोक लिया, अब चाहे वो तेजी से दस आ रहे हो तो भी उतनी ताकत से रुक जाएंगे वो, क्योंकि यहां पे वोल्टेज है प्रॉपर, वो रोकने के लिए लगे हैं। मान लो एक वोल्टेज है वो एक की स्पीड को रोक लेता है, तो 10 वोल्टेज 10 की स्पीड को रोक लेते हैं। अब तुम आज 10 की स्पीड से 20 आ रहे हो तो भी रुक जाएंगे, 50 आ रहे हो तो भी रुक जाएंगे, ये कहानी है। तो फिर तुम इंटेंसिटी कितनी भी कर लो, उल्टे वोल्टेज से सब रुक जाएंगे अगर एनर्जी सेम है, इसलिए स्टॉपिंग पोटेंशियल सेम रहता है, ठीक। तो ऐसे ही अगर तुम्हारे पास इंटेंसिटी और ज्यादा होगी तो करंट ज्यादा हो जाएगा, पर स्टॉपिंग पोटेंशियल सेम रहेगा। ये तीन कर्व हैं, तो इन तीनों कर्वों में आप एक चीज समझ सकते हो कि I1 से बड़ा है I2 से बड़ा है I3। ये कर्व भी कई बार आ चुका है बोर्ड के एग्जाम्स में, ऐसे कर्व भी दे दिए जाते हैं, केस स्टडी दे दी जाएगी और आपसे ये सारी की सारी चीजें पूछी जा सकती हैं, ठीक है। और अगर इसमें कहूं मैं लैम्बडा वन, लैम्बडा टू और लैम्बडा थ्री, तो कहेंगे lambda one, lambda two, lambda three ये सब क्या है, बराबर हैं।
और F1, F2, F3 इस केस में क्या है बच्चों, बराबर है। वो कब बदलती हैं? जब स्टॉपिंग पोटेंशियल बदले। और स्टॉपिंग पोटेंशियल कब बदलता है? जब तुमने जो फोटोन को एनर्जी दी है वो बदले, यानी कलर बदले। Got my point? Okay, now अब हम दूसरी बात पे आते हैं। मान लो तुम्हें दोनों ही चीजें अलग दे दी, दोनों ही चीजें क्या अलग दी? एक चीज तो तुम्हें अलग दे दी सीधे सीधे इंटेंसिटी, और इस इंटेंसिटी के साथ एक और चीज अलग दे दी आपको, वो है फ्रीक्वेंसी या वेवलेंथ। अब क्या होगा समझिए, मैं कहना क्या चाह रहा हूं वो समझिए। मान लो एक बार आपको 50 वाट का बल्ब दिया और वो दे दिया येलो, और एक बार आपको 100 वाट का बल्ब दिया वो दे दिया violet. Case number one. Case number two, मान लो आपको 50 वाट का बल्ब दिया वो दे दिया इंडिगो, और मान लो आपको 100 वाट का बल्ब दिया वो दे दिया येलो। दोनों देखो क्या समझ आता है। यहां पर इस वाले 50 वाट की एनर्जी भी कम है, इंटेंसिटी भी कम है, क्योंकि वॉयलेट की एनर्जी ज्यादा होती है और इंटेंसिटी 100 वाट की तो ज्यादा है ही। इस वाले केस में क्या है, 50 वाट इंटेंसिटी कम, इंडिगो की एनर्जी येलो के करस्पॉन्डिंग ज्यादा। अब ऐसे ही 100 वाट इंटेंसिटी ज्यादा पर एनर्जी कम, इंटेंसिटी वो कम एनर्जी ज्यादा, या फिर इंटेंसिटी कम एनर्जी कम, इंटेंसिटी ज्यादा एनर्जी ज्यादा। तो ये सारे केस हो गए कि नहीं हो गए? पहले मैंने क्या क्या कराए थे? पहले एक बार मैंने इंटेंसिटी को सेम रखा था और एनर्जी को अलग अलग ले लिया था। एक बार इंटेंसिटी को अलग अलग ले लिया है, एनर्जी को सेम लिया है, यानी कलर, एक बार कलर सेम रखा और एक बार आपकी क्या सेम रखी, जहां पर क्या इस वाले केस में क्या सेम है, कलर सेम, और एक बार उस वाले केस में क्या सेम था, इंटेंसिटी सेम थी। ठीक है, तो ये दो बातें हो गई। अब दोनों में से कुछ भी सेम ना रहे तो कैसा केस बनेगा समझिए ध्यान से, इसके स्क्रीनशॉट लीजिए, फिर मैं इनका केस का एक ग्राफ बना के आपको दिखाता हूं, सारी कहानी क्लियर हो जाएगी एकदम से। तो जैसे मैं ये 50 वाट वाला और येलो वाला केस ले ले रहा हूं पहले, तो आपको एक बात तो सीधे सीधे पता है, ये वोल्टेज अप्लाइड, ये फोटो करंट। 50 वाट इंटेंसिटी कम तो करंट कम। पहले तो आप जीरो से शुरुआत किया कीजिए, 100 वाट के लिए इंटेंसिटी ज्यादा करंट ज्यादा, तो तुम वोल्टेज बढ़ाओगे तो सैचुरेशन पॉइंट आएगा, करंट की मैक्सिमम वैल्यू भी अचीव होगी, मान लो वो ऐसे कैसे करके अचीव हो गई। अब दूसरे वाले केस को समझिए, येलो कलर है, कौन सा कलर है, येलो कलर, उसकी एनर्जी है कम और इसकी एनर्जी है ज्यादा, तो किसको रोकना कठिन है बच्चों, वॉयलेट वाले को। तो फिर जिसको रोकना कठिन है, मान लो 50 वॉट वाला कौन सा है, येलो, और 100 वाट वाला कौन सा है? वॉयलेट, ये वाला बच्चों, ठीक है, 100 वाट वाला। तो इसको किसको रोकना कठिन है बच्चों? पचास वाट वाले को रोकना, जैसे देखो इसकी एनर्जी कम है तो पचास वाट को रोकना सरल है, तो ये सरल हो गया, और इसको रोकना कठिन है तो ये कठिन हो गया। तो इसके लिए ये कर्व बन सकता है। तो इनके लिए स्टॉपिंग पोटेंशियल अगर मैं कह दूं ये है कठिन, तो कठिन है ये वॉयलेट, ठीक है, तो ये हो गया वी वॉयलेट के लिए, और ये हो गया वी येलो के लिए, यानी कि स्टॉपिंग पोटेंशियल किसका ज्यादा है। और अगर इसमें ही फ्रीक्वेंसी और वेवलेंथ के बारे में पूछ लूं तो आप अपने आप ही कर बता सकते हैं किसकी वेवलेंथ ज्यादा होगी, किसकी फ्रीक्वेंसी ज्यादा होगी। दूसरे कर्व को और समझिए बच्चों, इधर क्या है अप्लाइड वोल्टेज, इधर क्या है फोटो करंट। अगली वाली केस में मैंने 50 वाट का इंडिगो ले लिया। आपको मालूम जितनी कम पावर लोगे करंट उतना ही कम होगा, लेकिन सेचुरेशन पॉइंट आएगा अप्लाइड वोल्टेज बढ़ाने के बाद, क्योंकि फोटॉन्स तो उसी हिसाब से गिर रहे हैं। अब ऐसी 100 वाट का लिया, एनर्जी पे ध्यान मत दो भी, तो 100 वाट पे करंट ज्यादा होगा, सेचुरेशन पॉइंट ज्यादा वैल्यू पर आएगा। अब 50 वाट वाला इंडिगो है, मतलब इसकी एनर्जी ज्यादा है, इसके इलेक्ट्रॉन तेजी से आ रहे होंगे, इनको रोकना कठिन होगा। कौन से वाले? 50 वाट वाले, यानी इनको रोकना कठिन होगा, तो इसके लिए वोल्टेज चाहिए ज्यादा। ये कौन है 50 वाट वाला? इंडिगो। इंडिगो यानी कि ये क्या है, तेज आ रहे हैं, तो इनको रोकना कठिन हुआ। अब ये कौन है 100 वाट वाला? 100 वाट वाला कौन है बच्चों? ये है आपका येलो, और इसके इलेक्ट्रॉन धीमे निकल रहे हैं, निकल ज्यादा रहे हैं इसलिए करंट ज्यादा है वो तो, तो इनका रोकना आसान है, इसके लिए कर्व ऐसा आ रहा है। और ये है आपका क्या हो गया, V yellow, stopping potential yellow का, और ये हो गया स्टॉपिंग पोटेंशियल इंडिगो का। तो देखो कर्व ऐसे ऐसे बदल जाते हैं। मैंने आपको सारे प्रकार के केस करा दिए। एक क्वेश्चन इसमें आईआईटी में आया हुआ है कभी किसी जमाने में, वो मैं आपको करा रहा हूं, सुनिएगा। जेई एडवांस में आया है ऐसा क्वेश्चन, ठीक है। इसका कर्व थोड़ा सा अलग बना देता हूं मैं आपके सामने ऐसा। इसमें ये वन टू थ्री ये तीन दे रखी थी, तीन कर्व्स दे रखे थे, और इनमें कहा गया था क्या क्या चीज सेम है, किसका क्या सेम है, किसका क्या डिफरेंट है। इनके लिए आपको लैम्डा वन, लैम्डा टू और लैम्डा थ्री वेवलेंथ दे रखी थी, I one, I to और I three intensity दे रखी थी। तो आप समझ जाइए, देखो आई टू और I three same है, पहली बात तो मैं ऑप्शन देख के आप खुद ही टिक कर सकते हैं, क्योंकि सेचुरेशन वैल्यू एक पे ही आ रही है, तो I two I three same है। और क्या क्या सेम है बच्चों? लैम्डा वन और लैम्डा थ्री सेम है। देखो तभी तो ये कि वैल्यू पर रुक गए हैं, यानी कि यहाँ स्टॉपिंग पोटेंशियल सेम है, यानी फ्रीक्वेंसी सेम होगी और एनर्जी सेम होगी, तो लैम्डा वन लैम्डा थ्री सेम है। ऐसे करके उसमें ऑप्शन दे रखे थे, ऑप्शन ऐसे कर प्रकार के थे, I one बराबर I two greater than I three, और या फिर lambda one lambda two lambda three, ऐसे करके ऑप्शन थे। बस तुम्हें ये मैच करना है, आप अपने आप कर सकते हैं। तो मैंने तुम्हें पूरे तरीके से किस पे अभी एक्सप्लेनेशन दिया है, ये आपका लेनार्ड एंड हॉलबर्ग ऑब्जर्वेशन के एक्सप्लेनेशन है, किस प्रकार के कर्व इनमें बनते हैं, सारे कंपटीशन में बोर्ड में इनमें खूब सारे सवाल पूछे जाते हैं, यही पूरा ऑब्जर्वेशन था। पर इसका एक कॉन्ट्राडिक्शन है, वो कॉन्ट्रडिक्शन क्या है कि ये पार्टिकल नेचर को ही एक्सप्लेन करता है, वेव नेचर को एक्सप्लेन नहीं करता। और इस कंट्राडिक्शन के बारे में बात करने से पहले हम आइंस्टीन के बारे में बताएंगे आपको। आइंस्टीन साहब ने क्या इसके बारे में कहा था, लाइट के पार्टिकल के बारे में, फोटोन के बारे में क्या कहा था, उनकी एनर्जी की एक इक्वेशन है उसके बारे में बताएंगे वो क्या है, ठीक। फिर उसके बाद हम वेव नेचर के बारे में थोड़ी सी चर्चा करेंगे। इसको आगे बढ़ाते हैं, इसका स्क्रीनशॉट लीजिए। एल्बर्ट आइंस्टाइन ने जो कहा है वो हमने आपको शुरुआत में ही एक्सप्लेन करा कि लाइट का जो है पार्टिकल तो है वो स्पेशल पार्टिकल है और उसको फोटोन कहा है। और उन्होंने कहा इसका रेस्ट मास जीरो है। रेस्ट मास क्या समझते हैं? मास का एक रिलेटिव कंसेप्ट है, m बराबर m naught under root one minus v square by c square. Albert Einstein sir के द्वारा वो ये कहते हैं कि किसी बॉडी का मास कांस्टेंट तब तक ही है जब तक कि उसकी स्पीड लाइट के कंपेरेबल नहीं है। पर अगर लाइट के कंपेरेबल आ गई तो उसका मास वेलोसिटी के साथ बदल सकता है। लाइट के कंपेरेबल ना होने पर वो क्यों वैसा कांस्टेंट रहता है, क्योंकि c अगर बहुत बड़ा है v से, थोड़ी बहुत स्पीड से चल रहा है, तो ये v वैल्यू जीरो हो जाएगी, तो m बराबर क्या हो जाएगा, m नॉट। इन्होंने यही कहा कि रेस्ट मास डिफाइंड नहीं है किसी भी फोटोन का। इसे आप ऐसे भी समझ लीजिए कि फोटोन की जो वेवलेंथ होती है वो h बाई लैम्डा होती है, वो जो मोमेंटम होता है h बाई लैम्डा, और उसको हम mv भी कह सकते हैं। तो यहां से मास को ऐसे लिखा जा सकता है बच्चों, मास को ऐसे लिखा जा सकता है h बाई लैम्डा v लिखा जा सकता है ना। और v क्या है, स्पीड ऑफ लाइट, h है कांस्टेंट, पर ये वेवलेंथ कांस्टेंट नहीं है। देखो ये वॉयलेट कलर की अलग है, ब्लू की, ग्रीन की, येलो, ऑरेंज, इन सब की अलग है ना, तो इन सब के मास भी तो अलग हुए फिर, ठीक है। पर तो इसीलिए मास इसका डिफाइंड नहीं है, वो ये कहना चाह रहे हैं। पर ये ऐसे समझ लो ये एनर्जी का एक पैकेट है। उन्होंने ये कहा, उन्होंने ये समझाना चाहा कि कुल मिलाकर उन्होंने ये कहना चाहा है कि कोई भी बॉडी से कहीं से एक जगह से एनर्जी दूसरी जगह जाए, तुम्हें वो मालूम एनर्जी जाती, सूर्य से भी तुम्हारे पास यहाँ एनर्जी आ रही, तो एनर्जी आने का जो माध्यम है उसका सबसे छोटा रूप क्वांटम है, वो वो उसका सबसे छोटा रूप जो रूप जो है वो फोटोन है। मतलब अब तुम ऐसा समझो पेड़ पौधे भी बड़े हो रहे हैं, तुम लोग भी बड़े हो रहे हैं, तुम्हारा शरीर में गर्मी से पसीना निकल रहा है, सूरज से यहाँ पर लाइट की किरणें मेरे मुंह पर पड़ रही है, यहाँ थोड़ा बहुत पसीना मेरे भी निकल रहा है, कहीं से भी किसी प्रकार की एनर्जी कहीं भी पड़ रही है, इस बोर्ड पे से इलेक्ट्रॉन निकल रहा है, ठीक। अब मान लो हीटर चल रहा है, उसकी स्प्रिंग में से एनर्जी निकल रही, तो कहीं से एनर्जी कैसे भी करके निकल रही होगी, या फिर तारों में करंट जा रहा है, रेजिस्टेंस के द्वारा एनर्जी लॉस हो रहा है, जो भी प्रकार की एनर्जी होगी उसका जो एनर्जी लॉस होगा वो किसी ना किसी रूप में तो जा रहा होगा ना, कहीं ना कहीं एक जगह से दूसरी जगह एनर्जी जाती है। ये तो आपने शुरू में ही पढ़ा, energy transfer from one body to another, it can not be created neither be destroyed. तो एनर्जी जाती तो है ना एक जगह से दूसरी जगह, तो जिस छोटे रूप, उसका जो छोटा रूप है एनर्जी का फंडामेंटल रूप है, उसे ही को कहते हैं फोटोन।
और वो जो फोटोन है वो कुछ पार्टिकल नहीं, उसका मास नहीं है, उसके पास एनर्जी है। और उस एनर्जी को डिफाइन करने के लिए इन्होंने कहा कि वह एनर्जी हम ऐसे डिफाइन कर सकते हैं। उस एनर्जी का मास, एनर्जी मास रिलेशन भी उन्होंने बाद में दिया, दैट इज ई बराबर एम सी स्क्वायर। इसके बारे में हम न्यूक्लियस वाले चैप्टर में पढ़ेंगे डिटेल में, बहुत ज़्यादा जानकारी। और इन्होंने कहा कि एनर्जी जो है वो आगे डी ब्रोगली ने जो हमें बताया वो आपको एक्सप्लेन कर ही दिया है कि एच सी बाई लैम्डा, यानी कि उसके करस्पॉन्डिंग वेवलेंथ भी है। तो ऐसी कुछ बातें, ठीक है। तो कुल मिलाकर के इनके बारे में बात जो आई कि इन्होंने पार्टिकल का एक स्पेशल नाम दिया, उसे कहा ये पैकेट है एनर्जी का सबसे छोटा पैकेट। ऐसा समझ लो कि दूध का और पानी का पैकेट है, उसे भर के ला रहे हैं तो उसमें एनर्जी भरी हुई है, उस पर पन्नी के मास को मानो मत, डिफाइन नहीं कर पा रहे। तो ऐसे ही एनर्जी है किसी भी फोटोन में, तो वो एनर्जी आ रही है एक जगह से दूसरी जगह। तो तुम फेंक के मारते हो, जब ऐसे लाइट पार्टिकल्स इसमें फेंक के मारे गए तो समझो पैकेट फेंक फेंक के मारे, ऐसे होली आ रही है तो होली में गुब्बारे फेंक फेंक के मार रहे हैं, और कलर छूटने के साथ साथ किसी का आ, मिट्टी भी, धूल मिट्टी भी लगी है शरीर में, वो भी छूट रही है। तो इस प्रकार की वो कहानी है, ऐसे समझ लीजिए आप तो इसको, ठीक है। तो फिर उन्होंने कहा एक बात और कही, मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी के रूप में, maximum kinetic energy of emitted electron, ये बात समझने की है बच्चों, maximum kinetic energy of emitted electron. अब समझिए, मान लो ये एक प्लेट है, इसका वर्क फंक्शन है टू इलेक्ट्रॉन वोल्ट और इस पे आप वेवलेंथ गिरा रहे हैं 500 नैनोमीटर, तो इसकी एनर्जी आ गई 2.5 इलेक्ट्रॉन वोल्ट। तो इन्होंने यही कहना चाहा है कि इसमें से जो इलेक्ट्रॉन निकलेगा, क्योंकि तुम्हें मालूम है कि भाई दो वर्क फंक्शन है, ढाई की डाल रहे हो तो निकल तो जाएगा ही, इसमें से जो इलेक्ट्रॉन निकलेगा उसकी अधिकतम जो एनर्जी हो सकती है, मैंने तो एक बात भी कही थी, देखो ढाई से भी निकला इसकी भी कोई गारंटी नहीं, क्योंकि हो सकता है ढाई भीतर चला जाए, किसी न्यूक्लियस से टकरा जाए, बर्बाद हो जाए पूरी एनर्जी, कुन्ने पे गिरा खट्टी सीधे निकल आया, मैं तो ये समझ रहा हूं। तो कितनी एनर्जी लेके निकलेगा, क्योंकि दो तो इसमें खर्च हो गई काय में, इसके वर्क फंक्शन के रूप में, मतलब इसमें से इलेक्ट्रॉन निकालने में, ऐसा समझ लीजिए। तो कितने बची, आधी इलेक्ट्रॉन वोल्ट। तो मैं कहूंगा ढाई जो तुमने दी माइनस दो खर्च हो गई, तो कितनी बची, आधा इलेक्ट्रॉन वोल्ट। तो वो यही कहते हैं कि मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी जो होती है दैट इज तुमने जो एनर्जी दी वो किसी फोटोन को दी वो एच एफ थी, माइनस जो वर्क फंक्शन ने खाली वही काइनेटिक एनर्जी बन गई। और यही होगा एल्बर्ट आइंस्टाइन का काइनेटिक एनर्जी इक्वेशन, ठीक है। तो अब समझ लीजिए इसको और भी रूपों में लिखा जाता है, आपको मालूम है क्यू डेल्टा वी बराबर वर्क डन और वर्क डन बराबर चेंज इन काइनेटिक एनर्जी। तो इसको क्यू वी और इलेक्ट्रॉन निकलना है इसलिए ई वी को भी काइनेटिक एनर्जी के रूप में लिख लिया जाता है। तो ई वी बराबर भी हम कहते हैं एच एफ माइनस फाइव, और ई वी अगर मैं ई से भाग दे दूं तो वी बराबर H F by E minus phi by E.
कभी कभी फोटो ये जो वोल्टेज और इस फ्रीक्वेंसी के बीच में भी कर्व दे दिया जाता है। ये वोल्टेज को हम स्टॉपिंग पोटेंशियल नाम से भी जान लेते हैं, इसे वर्क फंक्शन कह देते हैं। स्टॉपिंग पोटेंशियल नाम से इसको क्यों जान लेते हैं समझिएगा जरा। तुम्हें मालूम है कि इतने वोल्टेज तो वो, वो जो इलेक्ट्रॉन निकल रहा है उसके पास इतनी एनर्जी है, यानी कि इतने वोल्टेज हैं, दौड़ रहा है ना तो इतने वोल्टेज हैं, इतनी एनर्जी, और एनर्जी बटे चार्ज, मैंने चार्ज का भाग दे दिया तो इतने वोल्टेज लेके निकल रहा है, तो उधर से तुम इतने ही लगा दो तो लौटाए रुक जाएंगे कि नहीं, सब रुक जाएंगे, ठीक। इतने ही वोल्टेज तुम उल्टी डायरेक्शन में लगा दो, वो तो तुम्हें याद है ये वाला चित्र, ठीक। इधर वाली कलेक्टर प्लेट पर अगर मैं नेगेटिवली चार्ज कर देता हूं तो इलेक्ट्रॉन रिपेल होने लगते हैं, तो अगर इतने ही वोल्टेज लगा देंगे तो रिपेल करने लगेंगे, नहीं करने लगेंगे। तो इसका एक कर्व भी इंपॉर्टेंट है, इसे स्टॉपिंग पोटेंशियल और फ्रीक्वेंसी के बीच का कर्व कहते हैं। समझिएगा कैसे कर्व इंपॉर्टेंट है। इधर की तरफ आप बना लीजिए फ्रीक्वेंसी और इधर बना लीजिए स्टॉपिंग पोटेंशियल। तो ये वाई हो गया, ये कांस्टेंट है, देखो एच भी कांस्टेंट है और ई भी कांस्टेंट है, तो इसे एम मान लो और इसे एक्स एक्सिस पे एक्स मान लो, माइनस फाइव बाई ई को ऐसे सी मान लो, क्योंकि ये भी कांस्टेंट है। तो M X minus C type curve हो गया ना। तो जब x की वैल्यू जीरो रखोगे तो y की वैल्यू आएगी माइनस सी, तो जीरो कॉमा माइनस सी एक पॉइंट ये हो गया, और y की वैल्यू जीरो रखोगे तो x की वैल्यू आएगी c बाई एम, तो एक पॉइंट ये हो गया। c बाई एम यानी कि एक एक्स कोऑर्डिनेट आ जाएगा, ये इधर भेजो तो फाइव बाई ई बट्टे एच बाई ई, ई से ई कट गया तो five by H, this is x coordinate. और वाई कोऑर्डिनेट क्या है, ये minus C, that is five by E, ठीक है। तो ये हो गया आपका वाई कोऑर्डिनेट, ये हो गया एक्स कोऑर्डिनेट। इन दोनों को देख लो, ये फाइव बाई एच है और ये फाइव बाई ई है। अगर मैं इसको आपको ध्यान दिलवाऊं ये, ठीक है, तो ये कर्व बन जाएगा क्योंकि ये पॉजिटिव एक्स की वैल्यू आ गई और इसका जो स्लोप आ रहा है बच्चों, ये स्लोप टेन थीटा इसे हम कह सकते हैं, टेन इनवर्स फाइव यानी कि टेन फाइव इसे कह दो। तो जो स्लोप आ रहा है ये स्लोप क्या है, एच बाई ई। कई बार ये एच बाई ई भी आपसे पूछ लिया जाता है, ये कांस्टेंट वैल्यू है, ये कंफ्यूज करने के लिए आपसे सवाल भी दिए जा सकते हैं। अब मैं मान लो आपके पास हमने दो कर्व दे देता, ऐसे ऐसे दो कर्व दे देता। अब इसे देखिए क्या समझे आप, इसमें v और f के बीच में कर्व दे दिया, मैंने कहा मान लो इसका वर्क फंक्शन फाइव वन है, इसका वर्क फंक्शन फाइव टू है, तो बताओ फाइव वन और फाइव टू में रिलेशन बताइए। तो ये रिलेशन डिपेंड करेगा एक्स और वाई कोऑर्डिनेट पर, और एक्स वाई कोऑर्डिनेट डिपेंड कर रहे हैं फाइव और एच पर। जिसका फाइव ज्यादा उसके एक्स वाई कोऑर्डिनेट ज्यादा, यानी कि उसकी नेगेटिव में भी एक्स की वैल्यू और वाई की वैल्यू ज्यादा है। तो फिर मैं कहूंगा जिसका फाइव ज्यादा है उसके एक्स वाई कोऑर्डिनेट ज्यादा होंगे, यानी इसका मतलब वो आगे होगा, तो phi two is greater than phi one. ऐसे भी आप इसको ध्यान रख सकते हैं। ये काइनेटिक एनर्जी का एल्बर्ट आइंस्टाइन का रिलेशन है, ये समझ में आ ही गया होगा मुझे उम्मीद है आपको। इसको और भी रूपों में लिख लिया जाता है, जैसे कि मैंने आपको वर्क फंक्शन को थ्रेशोल्ड वेवलेंथ के रूप में बताया था ना, बताया था, ठीक। तो तुम्हें मालूम है कि वर्क फंक्शन को थ्रेशोल्ड वेवलेंथ के रूप में लिख सकते हैं, लैम्डा नॉट बराबर फाइव बाई वो ई, यानी कि एच सी बाई लैम्डा, ठीक है। तो एच सी बाई फाइव, तो फिर फाई को हम लिख सकते हैं H C by lambda naught, यानी कि थ्रेशोल्ड वेवलेंथ। तो अगर मैं इसको ऐसे रख दूं और एच एफ को एच सी बाई लेमडा रख दूं तो ये फॉर्मूला ये भी हो सकता है H C by lambda E और minus H C by lambda naught E, इस रूप में भी लिख सकते हैं। लेमडा नॉट थ्रेशोल्ड वेवलेंथ है या वर्क फंक्शन है, बात एक ही है। थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी के रूप में भी लिख सकते हैं चाहो तो। फाई को ऐसे लिख लो H F naught, H F minus H F naught, बात तो एक ही है ना, वो वर्क फंक्शन या थ्रेशोल्ड एनर्जी एक ही बात है। इस प्रकार से कई कई रूपों में फॉर्मूला इस्तेमाल कर लिया जाता है। ऐसे कर लो, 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 ढेर सारे बना लो, मतलब एक ही है। कितना एनर्जी तुमने दी, कितनी सूत ली, कितनी से निकल आया। यही कहा उन्होंने, ढाई दी, दो खींच ली, आधे से निकल आया। वही काइनेटिक एनर्जी का रिलेशन। स्क्रीनशॉट लीजिए, आगे बताते हैं। इसमें एक और काम की बात समझिए बच्चों, वो क्या है? वो है फेलियर ऑफ वेव थ्योरी। इसको एक्सप्लेन करने के लिए, क्योंकि बच्चों ये एक्सपेरिमेंटली सिद्ध हुआ है और वेव थ्योरी से अगर ये जो एक्सपेरिमेंट है वो माना मान्य नहीं हो पाया तो एक्सपेरिमेंट तो हो चुका है, तो थ्योरी गलत है ना, एक्सपेरिमेंट थोड़ी गलत है, क्योंकि एक्सपेरिमेंट कई बार करके देखे जाते हैं, थ्योरी बनाई जाती है उसके लिए। ठीक, अब समझिए, intensity is directly proportional to amplitude square, that is also proportional to power. ऐसा हमने आपको वेव में पढ़ाया था। वेव का मतलब होता है, मतलब कोई भी वेव, इसके पास जितनी ज्यादा एनर्जी होगी उतना ही वेव का एम्पलीट्यूड होगा, जितनी इंटेंसिटी होगी उतनी ही पावरफुल वेव होगी, यानी कि उतनी ही एनर्जी उसमें से निकल रही होगी। अब याद करो, मैंने आपको एक कर्व बताया था, ये वाला, याद है बच्चों? अभी बताया है मैंने। ये कहा कि भले ही आपने इंटेंसिटी I one ले ली और आई टू ले ली, जैसे मान लो भले ही आपने बल्ब पचास वाट का ले लिया चाहे सौ वाट का ले लिया, तुमने दोनों अलग अलग बल्ब ले लिए, पर अगर उनमें फोटॉन्स की एनर्जी अगर सेम है, मतलब पचास सौ वाट के बल्ब भले ही हैं, लेकिन अगर पचास वाट का आपका रेड मान लो येलो है और अगर सौ वाट का भी येलो है, तो उन्हें रोकने के लिए सेम ही एनर्जी चाहिए, क्योंकि उससे सेम एनर्जी के फोटॉन्स गिर रहे हैं तो सेम एनर्जी के इलेक्ट्रॉन निकल रहे हैं, बस इंटेंसिटी से नंबर ऑफ फोटॉन्स ज्यादा गिर रहे हैं अगर उसके पार्टिकल नेचर को माना जाए तो। अगर वेव नेचर को मान लिया गया तो जितनी अधिक इंटेंसिटी उतनी अधिक पावर, और जितनी अधिक पावर उतनी ज्यादा एनर्जी की वेव गिरेगी, और जितनी एनर्जी की वेव गिरेगी उतनी एनर्जी एक साथ इकट्ठा होकर वहां से उतनी ही तेजी से इलेक्ट्रॉन निकलेंगे, पर वो वेव है ही नहीं। यही कहना चाह रहे हैं कि वेव नेचर इसको एक्सप्लेन नहीं कर पाती, क्योंकि वेव नेचर के हिसाब से इंटेंसिटी जितनी अधिक एनर्जी उतनी अधिक, और जितनी अधिक एनर्जी उतनी एनर्जी से फोटोन गिरे, उतनी एनर्जी से इलेक्ट्रॉन निकले, इसका मतलब उन्हें रोकना भी उतना ही कठिन। पर वास्तव में ऐसा नहीं हुआ। वास्तव में क्या हुआ कि भले ही तुम इंटेंसिटी कितनी भी अलग कर दो, पर अगर सेम एनर्जी यानी सेम कलर की वेवलेंथ की लाइट डाल रहे हो, यानी पार्टिकल सेम प्रकार का है, इसको मैंने दूसरे प्रकार से भी समझाया। इंजेक्शन लिया तुमने, चर एक बार तुमने पानी वैसे ही लुढ़का दिया, तो पहले पानी जब तुम वैसे ही लुढ़का रहे हो बाल्टी भर भर के, तो अभी मट्टी नहीं छूट रही, तो उसमें तुमने क्या सेम रखा है? एनर्जी सेम रखी, इंटेंसिटी बढ़ा दी, मतलब नंबर ऑफ पार्टिकल्स बढ़ा दिए, तो अभी मिट्टी नहीं छूटी। पर तुमने पार्टिकल थोड़े से ही लिए, सिरिंज में ऐसे भर ली, एनर्जी ज्यादा दी उनको, थोड़े ही पार्टिकल्स को, तो मिट्टी तुरंत छूट गई। तो यही था contradiction of wave theory to explain the photoelectric effect. मतलब photoelectric effect के द्वारा यह सिद्ध हो गया कि लाइट पार्टिकल है, वेव नहीं है। यही बात है, इसको समझ लीजिए, ठीक है। ज़्यादा मैं इसके बारे में लिखा नहीं रहा, लिखाने के लिए थोड़ी सी एनसीईआरटी की हेडलाइंस जो हैं उनको मार्क कर दूंगा। फेलियर ऑफ वेव थ्योरी, आप उसके बारे में थोड़ी सी थ्योरी भी लिख सकते हैं, हालांकि ऐसी कोई बड़ी बात नहीं, ठीक है। क्या लिख सकते हैं? According to the wave nature, intensity is directly proportional to the energy of, uh, wave, and if the energy, uh, high energetic waves is incident on a metallic surface, then the high energetic, um, electrons emit out from the surface. Therefore, the potential, stopping potential should also be high to stop, uh, the high energetic electrons, which means that stopping potential can be different for different intensity of light, but actually according to the experiment it is not different. Therefore, the wave theory explain is failed to explain the photoelectric emission and it is explained by particle nature. तो ये सब इसके बारे में हो गया, ठीक। चाहो तो ये मेरी बात को रिपीट करते जा रहा, रिपीट करके रिमाइंड करके धीरे धीरे करके लिख सकते हैं, ऐसा कुछ भी ज़्यादा तेज है नहीं। अब इसमें एक और जो मैंने आपको डी ब्रोगली के बारे में पहले ही बता दिया था, सुपरस्टार के बारे में, उन्होंने कहा कि भाई साहब पार्टिकल वालों को, वेव वालों को, दोनों को साथ दिया है। हाँ, हम बता रहे हैं, उन्होंने बताया है सब। उन्होंने कहा क्या कि भाई साहब एनर्जी है एच सी बाई लेमड़ा और मोमेंटम है एच बाई लेमड़ा, मैं सब कुछ पहले ही बता चुका हूं। तो मोमेंटम को अब इसे डी ब्रोगली वेवलेंथ के लिए ऊपर भी सवाल आ जाते तो मैं आपको बता दे रहा हूं। तो एम बी बराबर एच बाई लेमड़ा, तो लेमड़ा क्या हो सकता है एच बाई एम बी। तो मैंने कहा बताओ कि एक बॉल है 100 की स्पीड से चल रही है, 1 किलो की बॉल है 100 मीटर पर सेकंड से चल रही है, बताओ इसकी डी ब्रोगली वेवलेंथ क्या होगी। बस 6.63 into ten to minus thirty four divided by, अ, एक किलो और 100, तो 34 और 36, तो वेवलेंथ हो गई 6.63 into ten to minus thirty six metre. तो ऐसे आप वेवलेंथ बता सकते हैं। तो लेमड़ा का पर इसमें फॉर्मूले कई कई रूपों में इस्तेमाल कर लिए जाते हैं, कैसे कर लिए जाते हैं मैं सीधे सीधे आपको बता रहा हूं। तो लेमड़ा का एक फॉर्मूला हो गया एच बाई एम बी। आपको बताया था मैंने मोमेंटम को अंडर रूट टू एम के और कहा जा रहा है, तो काइनेटिक एनर्जी के रूप में फॉर्मूला हो गया H by under root two M K. और मैंने बताया था kinetic energy is also E V या क्यू वी। तो वेवलेंथ का एक और फॉर्मूला हो जाएगा H upon under root two M Q V. ठीक, काइनेटिक एनर्जी का गैसेस के रूप में टेम्परेचर के साथ फॉर्मूला होता है kinetic energy three by two P V या फिर three by two N R T.
तो आप काइंड आप वेवलेंथ को ऐसे भी लिख सकते हैं, lambda is equal to H upon under root two M Q V, Q या टू एम के, के की जगह क्या लिख लो, three by two P V, तो two M into three by two P V लिख लो, या फिर lambda upon under root of two M three by two N R T लिख लो। इसको काट के और इस वैल्यू को थ्री के टी भी और लिख सकते हैं। तो ऐसे ही H by under root three K T भी लिख सकते हैं। ये वेवलेंथ के, डी ब्रॉगली वेवलेंथ के ढेर सारे फॉर्मूले बन सकते हैं। है एक ही पुरानी चीज़ें आपको अगर याद है, बस इस्तेमाल करना। बस मान लो कह दिया आपसे इतने टेम्परेचर पे इलेक्ट्रॉन ऐसे छोड़े जा रहे हैं, इलेक्ट्रॉन निकल रहे हैं, या फिर कोई ऑसिलेटर है उसको इतने टेम्परेचर पर हीट किया गया, वो तुम्हारे कोर्स में अभी है नहीं टेम्परेचर के साथ रिलेशन, क्योंकि तुम्हें सिर्फ एक ही प्रकार का एमिशन सिखाया गया था शुरू में, वो था आपका photo electric emission, field emission, thermionic emission, ये सब आपको और पढ़ाए जाने हैं, तो धीरे धीरे इनकी इस्तेमाल भी होता रहेगा, पर इतने से आपके बोर्ड का भी काम हो जाएगा। इस पर न्यूमेरिकल बना करा करके और ढंग की वीडियोस भी हम इसमें बनाने वाले हैं। ये बोर्ड के पॉइंट ऑफ व्यू से बनाई थी, न्यूमेरिकली पोर्शन आपको शुरू में ही बता दिया गया है। इस बोर्ड ऑफ के पॉइंट ऑफ व्यू के अलावा भी इसमें ऐसी चीजें बताई गई जिससे आपको कंसेप्चुअली क्लैरिटी मिल जाए। ठीक, इसमें एक चीज बोर्ड के हिसाब से ही नहीं मैं बता रहा हूं, जो थर्टी परसेंट डिलीटेड में है वो है डेविसन एंड जर्मर एक्सपेरिमेंट, और वही लास्ट टॉपिक इसका होता, पर उसको स्किप करने के बाद ये video यहीं समाप्त कर रहे हैं। आपके डाउट के लिए मैंने टेलीग्राम की लिंक यहाँ डिस्क्रिप्शन में दे दी होगी, आपके नोट्स भी यहाँ प्रोवाइड कर दिए गए होंगे, आप प्रॉपर नोट्स खुद बना के चलें, वही ज़्यादा बढ़िया है, आलस ना दिखाएं। तुम्हारे बोर्ड के एग्जाम्स अब आ चुके हैं। धन्यवाद, नमस्कार।